Hello future chartered accountant, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है ClearCAEXAMS। Our vision is to help you clear CA exams by providing quality education for free. If you haven't made your vision, make it now. So can we start? Start करते हैं क्वेश्चन नंबर 56 से। क्वेश्चन नंबर 56 क्यों, 55 क्यों नहीं? क्योंकि हमने 55 कर लिया है। Okay, so now we are going to do 56। 56 का I hope you have seen the thumbnail, but मैं एक बार बता देता हूँ। हम लोग ये क्वेश्चन कर रहे हैं, एसोसिएट अगर आपके पास है तो आप उसका क्या ट्रीटमेंट करेंगे। तो बेसिकली एसोसिएट का ट्रीटमेंट क्लियर है। अगर आपके पास एसोसिएट की जानकारी है या फिर आपकी एक होल्डिंग कंपनी है, उसमें एक एसोसिएट है और साथ में उसमें एक सब्सिडरी भी है, तो उस टाइप के सम्स करेंगे। आपके पास होल्डिंग है, आपके पास आई मीन एक होल्डिंग कंपनी दिया हुआ है, एक सब्सिडरी दिया हुआ है और एक एसोसिएट दिया हुआ है, तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन रहेगा। तो what will be the accounting treatment, how we will deal it, we will find out in this particular video itself. पहले थोड़ा सा बेसिक्स करेंगे, मतलब छोटा सा क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद बड़े-बड़े क्वेश्चन करेंगे और आई एम श्योर आपको अच्छा लगेगा ये। चलिए स्टार्ट करते हैं। Amar limited acquires 40% shares of Ram limited. उसके पहले हम लोग क्या देख लेते हैं क्वेश्चन, हमें कैलकुलेट क्या करना है। कैलकुलेट करना है carrying amount of investment as per equity method. सवाल में ये सवाल है कि आपको इक्विटी इन्वेस्टमेंट की कैरिंग अमाउंट कैलकुलेट करनी है। What is the, uh, carrying amount of investment, क्या है बुक वैल्यू उसकी, क्या है आज के डेट में वो बुक में क्या दिख रहा है या फिर दिखना चाहिए एज पर इक्विटी मेथड। अब इक्विटी मेथड क्या होता है, इक्विटी मेथड क्या बोलता है, उसके लिए आपको मैं एक स्लाइड दिखा देता हूँ। क्या हो गया, हाँ, ये है अपना एप्लीकेशन ऑफ इक्विटी मेथड। अगर ऐसे देखते हैं पूरा अपना ये आईसीआई का स्टडी मैट का लिया हुआ है। On the date of acquisition equity method क्या बोलता है कि इनिशियल रिकग्निशन एट कॉस्ट होगी, investment in associate to cash cost पे होगी, और recognising the share in profit और लॉस, जब भी प्रॉफिट और लॉस हुआ तो उस केस में क्या होगा, अगर प्रॉफिट होता है तो investment in associate account debit to share in profit from associate हो जाएगा, लॉस हुआ तो रिवर्स हो जाएगा। अगर कैश डिविडेंड मिला, any distribution of dividend in the form of cash received from the associate reduces the carrying amount of the investment. ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है कि अगर आपको कोई कैश डिविडेंड मिलता है तो वो आपके कैरिंग अमाउंट से रिड्यूस कर दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने शेयर ऑफ प्रॉफिट से पहले ही इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ा ली है। मान लो आपका एसोसिएट कमाता है, अ, से टेन लाख कमाता है और आपका उसमें फोर्टी परसेंट शेयर है, तो उस टेन लाख में से आपको फोर लाख मिल गया और उसने डिविडेंड भी डिस्ट्रीब्यूट किया उसी टेन लाख की कमाने में से, तो टेन लाख में से जो उसने डिविडेंड दिया तो उस वो dividend is a part of ten lakh जिसमें से आपने फोर लाख ऑलरेडी ले लिया, तो that is already included in share in profit. Okay, और ऐसे समझते हैं कि, uh, in investee event income is earned, अगर इनकम कमाता है तो proportionate share of income is recognised by investor, and अगर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है तो investor shares in dividend reduces the investment account. And this was the, this is the question जिसका हम लोग डिस्कशन करेंगे। हम लोग थोड़ा जनरल एंट्री भी करेंगे जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। So let's come back to the question. और आपको और इजीली समझना है तो मैं ऐसे समझा देता हूँ कि equity method basically it's all about bringing investment closer to its what? Can anyone tell me? Equity method क्या करता है? ब्रिंग करता है इन्वेस्टमेंट को closer to its NAV, net asset value. Equity method लगाने का हमारा क्या मकसद है और क्या पर्पस है? तो वो हमेशा इन्वेस्टमेंट की जो नेट एसेट वैल्यू है, जो एक्चुअल वैल्यू है, जो कैरिंग अमाउंट है, उसकी क्लोजर लाने की कोशिश करता है। और वो कैसे करता है, हाउ, अगर आपका ये क्वेश्चन है कि वो कैसे करेगा, तो बेसिकली करता क्या है, रीवैल्यू करता है, revaluing the post acquisition profits. आपको जो भी पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट होते हैं उसको ये रीवैल्यू करता है। एक्चुअल प्रॉफिट जो आपने कमाया है, डिविडेंड तो आपने कमाया नहीं है, शेयर ऑफ प्रॉफिट अगर आपने कमाया है तो वो प्रॉफिट आपके इन्वेस्टमेंट में वो ऐड करता है, ठीक है। और इसके करने की एंट्री क्या होगी, इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट और investment in associate account debit to P N L slash O C I, जैसे ही आपने पैसा कमाया हो। और एक करता क्यों, वाई, अगर आपको ये क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिकली हम लोग डिस्कस करें बेसिक से। बेसिकली ये करता है सिर्फ और सिर्फ शेयर होल्डर्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए, बेटर अंडरस्टैंडिंग।
Better understanding of what, of whom, shareholders. Better understanding अब कैसे आएगी कि जहाँ पे भी आपने इन्वेस्टमेंट किया है या फिर पार्टिसिपेट किया तो वहाँ से क्या रिटर्न आ रहा है, या फिर वहाँ पे एक्चुअली हुआ क्या, गेन हुआ या लॉस हुआ, और हमारे इन्वेस्टमेंट पे क्या उसका इम्पैक्ट पड़ा। तो ये है इक्विटी मेथड का काम। ठीक है, एक बार और देख लेते हैं कि ये करता क्या है। ब्रिंग करता है इन्वेस्टमेंट को क्लोजर टू इट्स एनएवी। कैसे करेगा? रीवैल्यू कर देता है पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट, जो भी पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट होगा उसको रीवैल्यू करके आपके इन्वेस्टमेंट में ऐड करेगा और लेस करेगा as the case may be. Loss हुआ तो पी एन एल टू इन्वेस्टमेंट हो सकता है। वाई? क्योंकि बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलती है एक शेयर होल्डर को। जब मैं आपकी कंपनी का शेयर होल्डर हूँ तो मैं सोचूँगा ना कि जो पैसा हमने लगाया था यहाँ पे, तो उस पैसे से मुझे कितना रिटर्न मिला है, कितना गेन हुआ, क्या लॉस हुआ, मेरे इन्वेस्टमेंट की आज वैल्यू क्या है। ठीक है, चलिए इसको अब नीचे कर देते हैं और क्वेश्चन करते हैं। अमर लिमिटेड है, Amar limited acquires 40% shares of Ram limited on, मतलब क्या है, एसोसिएट है। जनरली ये माना जाता है कि 20 टू 50% आपके पास शेयर होल्डिंग है तो एसोसिएट है। और भी बहुत सारे केसेस में माना जाता है सिग्निफिकेंस इन्फ्लुएंस होगा, तो उसके ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो मैं एसोसिएट मीनिंग की थ्योरी करेंगे। थ्योरी का मैं सोच रहा हूँ एक पूरा कंबाइंड लेक्चर बनाया जाए जिसमें कि हम कंट्रोल, कंट्रोल का क्या मीनिंग है, एसोसिएट का क्या मीनिंग, उसके ऊपर हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे। तो वो शायद इस वीडियो के बाद आए। On first April 2001 the price paid is 10 lakh, कोई दिक्कत नहीं हमें। Ram limited has reported a profit of 2 lakh and paid dividend of rupees 1 lakh. तो वही वाली स्टोरी यहाँ पे भी है कि इन्होंने कमाया कितना है, they have earn 2 lakh और उसी में से इन्होंने डिविडेंड पे किया है एंड दैट इज 1 लाख। तो हमें इसमें दो चीज़ आपको दिख रही होगी, एक है इनकम अर्न्ड और एक है डिविडेंड रिसीव्ड।
ठीक है, और इन दोनों का ट्रीटमेंट अभी हमने आपको दिखाया है, वो ये रहा। अगर इनकम अर्नड होता है तो क्या होगा, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट होगा क्या? इन्वेस्टी का अगर इवेंट होता है तो proportionate share of income is recognise by, जो भी उस शेयर इनकम मिला है वो रिकॉग्नाइज किया जाएगा इन्वेस्टर के द्वारा, अपने इन्वेस्टमेंट की उसकी वैल्यू बढ़ेगी उससे। और डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट हुआ तो investor shares in dividend reduces the amount of investment, उसको हम लोग रिड्यूस कर देंगे। यहाँ पे भी है कि अगर प्रॉफिट मेक करता है तो investment in associate account debit to share in profit from associate, और जब कैश डिविडेंड रिसीव होगा तो cash account to investment in associate. तो कैरिंग अमाउंट क्या होगा, वो एंट्री मारने के बाद ऐसा आएगा, तो हम लोग अपने हिसाब से करते हैं। Solution, journal entry, journal entry आप नहीं मारोगे तो भी चलेगा। तो पहला एंट्री क्या होगा, investment in associate account debit, नीचे का आपको हटा देना चाहिए। आ, कितना इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट अकाउंट बढ़ेगा आपको, जितना आपका शेयर ऑफ प्रॉफिट हुआ, share of profit in associate. उसने दो लाख का प्रॉफिट कमाया तो दो लाख का आपका शेयर होल्डिंग कितना है दो लाख में आ गई हमारी धन्नो एट्टी थाउजेंड, तो एट्टी थाउजेंड आया तो उसको हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे टू लाख का एट्टी फोर्टी परसेंट। और दूसरी एंट्री क्या होगी, अब हमें क्या मिला है, डिविडेंड मिला है, तो एंट्री क्या है, cash account debit to dividend received, ऐसा होगा क्या? नहीं, यही तो ट्विस्ट है इसमें इक्विटी मेथड में। यहाँ पे हो जाएगा आपका इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट। अभी कितना, एक लाख का डिविडेंड फोर्टी परसेंट आपको मिला होगा तो फोर्टी थाउजेंड, तो बीइंग डिविडेंड रिसीव्ड आपका इन्वेस्टमेंट एट्टी थाउजेंड से बढ़ा, फोर्टी थाउजेंड से रिड्यूस हुआ, तो अल्टीमेटली इन्वेस्टमेंट की कैरिंग वैल्यू में कितना चेंज आएगा? तो carrying value of carrying value of investment using equity method. तो पहले आ जाएगा कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट, वो क्या है टेन लाख, इसमें ऐड क्या होगा शेयर ऑफ प्रॉफिट, लेस क्या होगा dividend, proportionate share of profit और यहाँ पे डिविडेंड रिसीव्ड फ्रॉम एसोसिएट। तो ये आपका क्या हो जाएगा टेन लाख फोर्टी थाउजेंड। क्लियर है, ये रहा आपका आंसर टेन लाख फोर्टी थाउजेंड इस क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमने क्या किया, अगर समरी की बात करें तो समरी कुछ ऐसा दिखेगा आपको कि हमारे पास एक इन्वेस्टमेंट थी जिसकी कॉस्ट टेन लाख रुपीस थी, उसमें हमने पोस्ट एक्विजिशन जो चेंजेस है उसमें एडजस्टमेंट की। उस पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस की रिवैल्यूएशन के लिए हमने इक्विटी मेथड का यूज़ किया। I mean post acquisition changes के लिए हमने इक्विटी मेथड यूज़ किया जिससे कि हम कैरिंग अमाउंट निकाल पाएँ। उसमें पहला चीज़ जो हमने देखा कि पहली चीज़ जो हुई वो शेयर ऑफ प्रॉफिट आपको रिसीव हुआ टू लाख का फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट क्यों? क्योंकि ये फोर्टी परसेंट ओन करते हैं, तो उसकी अमाउंट आई एट्टी थाउजेंड।
और हमने डिविडेंड भी रिसीव किया जो कि एक्चुअल प्रॉफिट नहीं है, तो इसलिए हम उसको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में नहीं दिखा रहे हैं क्योंकि एक्चुअल वैल्यू नहीं दिखेगा, आ, मतलब ट्रू वैल्यू नहीं दिखाएगा। शेयर होल्डर्स की बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए ये कि घर में ही डिविडेंड बांट के बता रहे हैं कि डिविडेंड आ गया आ गया, तो ऐसा नहीं करें, तो हम लोग फोर्टी थाउजेंड यहाँ से रिड्यूस कर दें, तो आ गया answer ten lakh forty thousand. Clear है? Okay, now will move to the next question. And the next question of course 56 के बाद क्या आता है, 57। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 57। अब ये क्वेश्चन आपको देख के लगेगा यार इतना बड़ा क्वेश्चन है, तीन तीन लाइनें टान दी यहाँ पे। तो देखो इस क्वेश्चन में जो हमने पहले कहा था, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। जो हमने पहले कहा था आपसे कि क्वेश्चन में जब तीनों चीज़ें आ जाएं, हमारे पास एक होल्डिंग कंपनी भी हो, एक सब्सिडरी भी हो और एक एसोसिएट भी हो, तो उसका ट्रीटमेंट कैसे होगा। तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे एसोसिएट ट्रीटमेंट में, जो कि आज हम लोग कर रहे हैं। तो बड़े आराम से करेंगे, आराम से मतलब कि ये वाला क्वेश्चन करने के बाद आपको लगेगा कि हाँ आप तो सभी क्वेश्चन कर लेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन का अगर आप सोर्स पूछोगे तो ये क्वेश्चन हमारे पास डिप्लोमा आईएफआरएस से क्वेश्चन लिया गया है, यूके। क्लियर है? ये क्वेश्चन में आपको तीनों चीज़ें देखने को मिलेंगी, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं हमें इस क्वेश्चन में करना क्या। हो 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 फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन इज़ रेलेवेंट, तो इतने सारे इन्फॉर्मेशन भी हमारे पास हैं, तो क्वेश्चन करने में बहुत मज़ा आएगा करके, मतलब वो सुकून वाली फीलिंग आई कि वो कुछ किया है वैसा वाला, ठीक है। सुकून आपको किस किस माध्यम से आता है हमें नहीं पता, लेकिन क्वेश्चन करके जो सुकून आता है ना वो एक अलग लेवल है। और कोई बड़ा क्वेश्चन करके, मेरा कहने का मतलब ये नहीं था कि ये क्वेश्चन बड़ा है, ठीक है। प्रिपेयर करी कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट। हम, हमारा सवाल क्या है इस सवाल में कि हमें एक सीबीएस बनाना है, और सीबीएस बनाना हमें किसका किसका कंबाइन करके। आ, आप क्वेश्चन पढ़ेंगे हम लोग तो समझ में आएगा। ये पी है होल्डिंग कंपनी, एस है सब्सिडी और ए है एसोसिएट, ठीक है। तो इन तीनों का कंबाइन करके बनाना है। तो इसको करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको एसोसिएट की कंसोलिडेशन के ऊपर थोड़ा सा ज्ञान दे देता हूँ, मतलब थोड़ा सा जानकारी आप रख लो। एसोसिएट कंसोलिडेशन, हम लोग इसमें क्या करते थे, गुडविल निकालते थे और capital reserve as the case में, तो क्या एसोसिएट में निकालेंगे? आंसर इज नो। पहली चेंज जो आपको देखने को मिलेगी। क्या इसमें कॉन्ट्रा एडजस्टमेंट होगा? आंसर इज नो, कोई भी कॉन्ट्रा एडजस्टमेंट नहीं होगा। क्या इसमें हम लोग एसेट्स को ऐड कर देंगे? जैसे सिंपली एसेट्स को ऐड कर देते थे, तो आंसर इज नो। क्या इसमें हम लोग अनरियलाइज प्रॉफिट का ट्रीटमेंट करेंगे? आंसर इज यस। तो इसका ट्रीटमेंट होगा, गुडविल का होगा? नहीं होगा। फिफ्थ नंबर, क्या एनसीआई कैलकुलेट की जाएगी? आंसर इज नो। ठीक है, तो ये बेसिक्स चेंजेस हैं जो हम लोग सब्सिडरी में करते थे। सब्सिडरी में हमारा पैटर्न क्या रहता था, पहले हम आइडेंटिफाइबल नेट एसेट की वैल्यू निकालते थे, फिर उसके बाद गुडविल कैलकुलेट करते थे, फिर उसके बाद एनसीआई कैलकुलेट करते थे, फिर उसके बाद कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस या अदर इक्विटी का वैल्यू निकालते थे। इसमें गुडविल नहीं निकलेगा, एनसीआई निकलेगा नहीं निकलेगा, आइडेंटिफाइबल नेट एसेट की वैल्यू निकलेगी। ठीक है, बोथ मतलब पर्सपेक्टिव से बताया जाए कि जैसे हम लोग क्वेश्चन करते हैं उस हिसाब से, तो ये दो चीज़ें एलिमिनेट हो गई यहाँ पे, और कोई कॉन्ट्रा एडजस्टमेंट है वो भी नहीं आएगी यहाँ पे। तो बेसिकली ये बेसिक्स चेंजेस हैं जो आपको क्वेश्चन करते करते ज़्यादा समझ में आएँगे। फिर भी मैंने एक ओवरव्यू दे दिया है, और भी क्या होगा क्या नहीं होगा we will find out in the question itself. Question क्या कहता है हमारा प्यारा question, question number 57। P acquired करता है 80% of S on first December 2004, 4.25 in cash pay करता है पर शेयर का। ठीक है, तो number of shares into 80% into 4.25 निकल जाएगा कितना इन्होंने कॉस्ट पे किया है, इन्वेस्टमेंट का कॉस्ट निकल जाएगा वहाँ से। At this date the balance on S retained earning, जो रिटेन्ड अर्निंग का ओपनिंग बैलेंस कहाँ लगता है कोई बताएगा क्या? ये लगता है आपको आइडेंटिफाइबल नेट एसेट जब निकालते हैं हम लोग, statement of identifiable net asset जब कैलकुलेट करते हैं तो उसमें ओपनिंग रिटेन्ड अर्निंग लगती है या नहीं लगती भाई और बहनों? लगती है। ऑन भाई और बहनों is मोदी जी वाला भाई और बहनों, but I can not, I do not have that type of accent. So on first March 2007 P acquired 30%। बोले क्या बकवास कर रहे हो भैया। On first March 2007 P acquired 30% of A ordinary shares. अब यहाँ पे ट्विस्ट आता है कि यहाँ तक भाई साहब तो ठीक था, बहुत बड़ा आदमी नहीं लग रहा है, पी एक सब्सिडरी भी रखा है और एक एसोसिएट भी रखा है, तो बड़ा आदमी का भी डेफिनेशन बोले, बड़ा आदमी आपके हिसाब से क्या बड़ा होता है, तो बड़ा भी हो सकता है छोटा, हर आदमी का पर्सपेक्टिव है। ठीक है, क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। एक सब्सिडरी हमारे पास पता चल गई कि इन्होंने 80% यहाँ पे इन्वेस्ट किया, 4.25 पैसा करके पर शेयर पेमेंट किया है। उसके बाद हमारे पास ए का डेटा आता है, ए में 30% इन्होंने इन्वेस्ट किया है, एक्वायर किया है। द कंसिडरेशन वॉज सेटल्ड, यहाँ पे कंसिडरेशन कैसे सेटल्ड होती है, by share exchange of 4 new shares in P for every three, four is to three के रेशियो में शेयर्स इन्हें अलॉट किए जाते हैं। The share price of P at the rate of acquisition was rupees, rupees five, ठीक है। P has not yet recorded the acquisition of A in its books, ये इंपॉर्टेंट है। क्या यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट दिया है वो इंक्लूड करता है ए मतलब एसोसिएट के इन्वेस्टमेंट को? आंसर इज नो। तो उसे हमें अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड करना होगा और जो नया शेयर कैपिटल जनरेट होगा उसको रिकॉर्ड करना होगा या नहीं करना होगा? करना होगा, जो हम लोग शेयर इशू करेंगे। तो ये इस का मतलब शेयर प्रीमियम भी आएगा, शेयर कैपिटल भी आएगा, तो उसको भी हम लोग को रिकॉर्ड करना पड़ेगा। आंसर इज यस, करना पड़ेगा। तो अभी तक हमने क्या समझा कि एक सब्सिडरी एक एसोसिएट है, लेकिन एसोसिएट की का जो हमारा एक्विजिशन है वो अभी बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है, तो उसको हम लोग रिफ्लेक्ट करा देंगे। नॉन करंट एसेट में आता है प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट, ये वैल्यू दी गई है, तो प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट हो गया नॉन करंट एसेट में। इसकी सब्सिडरी की भी वैल्यू दी गई है, एसोसिएट की। क्या इसको ऐड करेंगे या सीबीएस में? मैं पूछ रहा हूँ वैसे ही अभी, हालांकि हमने बताया था इसके बारे में। आंसर इज़ नो, हम इन्हें ऐड नहीं करेंगे। इन्वेस्टमेंट, इसमें सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट सब्सिडरी की दिख रही है क्योंकि हमने एसोसिएट की अभी अकाउंटिंग की ही नहीं। इन्वेंट्री की वैल्यू दी गई है, क्या ऐड करेंगे? आंसर इज़ नो।
एसोसिएट की ऐड नहीं करेंगे। वैसे ही रिसीवेबल है, ठीक है। रिसीवेबल से आपको क्या याद आना चाहिए एसोसिएट में कि हम लोग कॉन्ट्रा नहीं करते। कैश, कैश क्या ऐड करेंगे? आंसर इज़ नो। वैसे फिर आ गया share capital, share premium, retained earning, non current liabilities, ten percent loan, current liabilities, trade payable और इनकम टैक्स। तो ये सारे डिटेल दिए हुए हैं। अब अदर इन्फॉर्मेशन जो रेलेवेंट है, अगर लिखा हुआ रहता है कि द अदर फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन, तब भी हम लोग मान लेते कि रेलेवेंट है। लिखने से रेलेवेंसी कैसे बढ़ जाएगी? As at third, as at first December two thousand four, plant in the books of S was determined to have a fair value of 60,000 in excess of its carrying amount. The plant had a, ये 50,000 है, 50,000 in excess of its carrying amount. The plant had a remaining useful life of 5 years. क्या कहने का मतलब इसका कि एक प्लांट है, एक एसेट है जिसकी वैल्यू 50,000 ज़्यादा होनी चाहिए थी, जो हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में नहीं दिख रही है, तो हमें इसको रीवैल्यू करना पड़ेगा। तो ये रीवैल्यूएशन एडजस्टमेंट बोल सकते हो। अब ये रीवैल्यू होगा मतलब एसेट्स की वैल्यू बढ़ेंगी, उसकी वजह से हमें एडिशनल डेप्रिसिएशन भी लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक एडजस्टमेंट है। अब आगे बढ़ते हैं। During the post acquisition period S sold goods to P for 400,000 at markup of 25%। P had, किसने सोल्ड किया? एस ने सोल्ड किया। एस कौन है? सब्सिडरी। सब्सिडरी ने सेल किया पी को, एस सब्सिडरी ने सेल किया पी को, और उसमें से जो quarter of this good still in the inventory, उसमें से आधा गुड्स अभी भी इन्वेंट्री में पड़ा हुआ है। आधा क्या बोल रहे हो, क्वार्टर मतलब कि 100,000, मतलब 1 lakh still in the inventory. तो ये जो 1 लाख का अभी भी गुड्स पड़ा हुआ है पी के इन्वेंट्री में, तो इसमें क्या होगा? अनरियलाइज प्रॉफिट होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो इसका भी हम लोग एडजस्टमेंट करेंगे। करेंगे या नहीं करेंगे? हाँ या ना करेंगे। In September A sold goods to P. Okay, सितंबर में बात आती है कि ए ने सोल्ड किया गुड्स पी को, ठीक है, 1,50,000 का, ठीक है, 150,000 का। These goods had cost of 1 lakh, मतलब 50% यहाँ पे कमा रहे हैं, तो P had cost in the inventory पी हैड कितना अभी भी, पी हैड नाइन्टी थाउजेंड, ये वैल्यू मिसिंग है, ninety thousand in the inventory at the year end. अभी भी उसके पास नाइन्टी थाउजेंड इन्वेंट्री में पड़ा हुआ है। ए ने सोल्ड किया पी को वन लाख फिफ्टी में, उसमें से नाइन्टी पड़ा हुआ, तो इसमें क्या होगा, अनरियलाइज प्रॉफिट। क्या एसोसिएट से आने वाले अनरियलाइज प्रॉफिट को एडजस्ट करते हैं? आंसर इज येस, और बाकी कुछ नहीं करते, ये तो करते ही करते हैं। क्लियर है? तो तीन एडजस्टमेंट, दो अनरियलाइज प्रॉफिट की, एक सब्सिडरी, एक एसोसिएट, और ये तो <clears throat> रिवैल्यूएशन की। As a result of the above inter company sales, ठीक है, P book showed fifty thousand and twenty thousand as owing to S and ये। अब ये कॉन्ट्रा है, पचास हज़ार पी ओ करता है एस को और ए को twenty thousand. These balance agreed with the amounts recorded, और ये सेम उनके यहाँ पे भी है, तो उनका पेएबल है, इनका रिसीवेबल है, तो कॉन्ट्रा किसका किसका कैंसिल होता है बताएगा कोई? पेरेंट और सब्सिडरी का, ना कि पेरेंट और एसोसिएट का। क्लियर है? तो ये कॉन्ट्रा एंट्री है, कॉन्ट्रा एडजस्टमेंट है, एंट्री तो नहीं है। फिर ये क्या हो गया, फिर हमारा लैपटॉप हैंग कर रहा है गेस, एक second, okay now all good. तो अगला पॉइंट क्या है कि non controlling interest are measured. हो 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 हो, पहले से मेजर्ड करके दिया हुआ है, कोई दिक्कत हमें तो और अच्छी बात है भाई साहब, दंडवत प्रणाम करेंगे, प्रणाम करेंगे और बोलेंगे थैंक यू सो मच। क्या बोलेंगे, ऐसे भी लिखते हैं थैंक यू। इसको कन्वर्ट करेंगे या टेक्स्ट में देखते हैं कैच कर पाता है नहीं। इंटू टेक्स्ट एक ऑप्शन आता है यहाँ पे, यस, राइटिंग अच्छी हो रही है भाई। Non controlling interest are measured using fair value method, ठीक है। The fair value of the NCI at the date of acquisition is 368,000 or three lakh sixty-eight thousand. Goodwill has impaired by one lakh fifty thousand at the reporting date. उसमें से इम्पेयरमेंट आ गया वन लाख फिफ्टी। अब यहाँ पे हमें एनसीआई की तो वैल्यू दी गई, अब ये वन लाख फिफ्टी का जो एडजस्टमेंट क्या होगा, वन लाख फिफ्टी रिटेन्ड अर्निंग और एनसीआई से क्या होता है, इम्पेयर्ड होता है, ठीक है। An impairment review found the investment, अब एक अलग एंट्री है, ये हो गई गुडविल की इम्पेयरमेंट वाली एंट्री, और ये तो कॉन्ट्रा और ये आ गई एक अलग नई अनोखी एंट्री जो है an impairment review found that investment in the associate was impaired by fifteen thousand. आप कोई सवाल पूछ रहा है क्या कि क्यों है, कैसे है, क्यों है? क्वेश्चन में दिया हुआ है भाई साहब, क्वेश्चन में अगर दिया हुआ है तो आप क्या करोगे? क्वेश्चन को बोलोगे थैंक यू सो मच और हम लोग आगे बढ़ेंगे, जैसा बोला वैसा करेंगे। क्वेश्चन क्या है, भगवान है। तो फिफ्टीन का अपने इन्वेस्टमेंट को इम्पेयर कर देंगे। अब ये डिटेल दी है कि profit after tax for the year is six hundred thousand six lakh, ठीक है। तो ये डिटेल दी हुई है, ये एसोसिएट की प्रॉफिट दी हुई है for the year six hundred lakh. ऐसा लिखा हुआ नहीं है कि ऐसा लिखा हुआ नहीं है कि ये एसोसिएट की है, बट हमें रिटेन्ड अर्निंग एसोसिएट की बता दी गई थी, I am subsidiary की एट लाख सेवेंटी थाउजेंड। तो ये ओपनिंग रिटेन्ड अर्निंग हम लोग ये मान लिए हैं, एज्यूम कर लिए हैं कि ये एसोसिएट की है, ठीक है। तो डिटेल्स बहुत सारे हैं, एक एक करके अपने करते हैं। पहले क्या करें, पहले एसोसिएट करें या फिर सब्सिडरी? पहले जो हमको आता है सब्सिडरी वो करते हैं, आता तो सभी है, नहीं आता तो आ जाएगा। सॉल्यूशन पहले वर्किंग नोट नंबर वन बनाते हैं हम लोग हमेशा की तरह, statement of identifiable net asset, statement of identifiable net assets, ठीक है। अब statement of identifiable net asset कैसे बनता है, हमेशा की तरह डेट ऑफ एक्विजिशन, चेंजेस, फिर आ जाता है डेट ऑफ कंसोलिडेशन, यहाँ पे आ जाएगा share capital, retained earning eight lakh seventy thousand, तो रुपीज़ इन थाउजेंड है, figures are in thousand. Share capital five hundred दिया हुआ था, तो इसमें कोई चेंजेस है क्या? आंसर इज़ नो। ये रिटेन्ड अर्निंग है एट लाख सेवेंटी की, यहाँ पे ये दी हुई है सिक्योरिटी, ये रहा एट्टी की, और ये क्लोजिंग है इसका। तो इसमें सिक्योरिटी प्रीमियम अलग से दिया हुआ है रिटेन अर्निंग की वजह से, तो सिक्योरिटी प्रीमियम हम लोग यहाँ पे लेते हैं एज यूजुअल, जैसे हमेशा क्वेश्चन में लेते आए हैं। तो क्या सिक्योरिटी प्रीमियम में कोई चेंजेस है? आंसर इज नो। ये एट्टी का एट्टी, एट लाख सेवेंटी में चेंजेस हुए हैं। और भाई साहब चेंजेस क्या, मतलब उल्टा हो गया है। आई मीन फोर हंड्रेड हो गई वैल्यू उनकी क्लोजिंग डेट पे, तो डेट ऑफ कंसोलिडेशन पे उसकी वैल्यू क्या हो गई? Four hundred. That means what, four seventy का उनका क्या हुआ है? लॉस। क्लियर है या नहीं है? लॉस समझ में आ रहा है कि नहीं? एट सेवेंटी था आपके पास, आज के डेट में फोर हंड्रेड बचा है, तो बाकी क्या गया? बाकी लॉस में गया ना आपका। तो फोर सेवेंटी का लॉस हुआ है ड्यूरिंग द ईयर और पोस्ट एक्विजिशन पीरियड में। तो इसका टोटल कर लेते हैं, अपनी कैल्सी सी को लाते हैं फाइव हंड्रेड, साउंड सुनिए कैल्सी का, ये आ गया वन फोर फाइव ज़ीरो और ये फोर सेवेंटी का तो फोर सेवेंटी है ही, बस ये ब्रैकेट में रहेगा क्योंकि ये फिगर्स नेगेटिव में। और अब इसमें क्या होगा, ऐड होगा क्या, रीवैल्यूएशन ऑफ प्लांट। कहाँ ये दिया हुआ था रीवैल्यूएशन प्लांट का, ये फिफ्टी थाउजेंड का रीवैल्यूएशन होगा। अब ये कब का फिगर है, फर्स्ट दिसंबर 2004, और ये जो हम लोग डेटा देख रहे हैं वो 2007 का, तो तीन साल पहले की बात है और फाइव इयर्स इसकी यूज़फुल लाइफ है, तो एडिशनल डेप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन एडजस्टमेंट भी हम लोग करना पड़ेगा तीन साल का। तो पचास से तो बढ़ गए, लेकिन इसमें हम लोग क्या करेंगे, एडिशनल डेप्रिसिएशन आपका चार्ज करना पड़ेगा। फिफ्टी अगर फाइव इयर्स यूज़फुल लाइफ है तो थ्री ईयर का डेप्रिसिएशन अगर चार्ज हुआ है तो थर्टी आ जाएगा। फिर आता है अनरियलाइज प्रॉफिट। फोर हंड्रेड लाख का गुड बेचा था सब्सिडरी ने होल्डिंग को, उसमें से वन क्वार्टर बचा हुआ था और उससे पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट कमाया हुआ था, तो बचा ये ट्वेंटी। अब ये वैल्यू कहाँ दी गई है, फोर हंड्रेड का, उसमें से क्वार्टर बचा हुआ था, हंड्रेड का अनरियलाइज प्रॉफिट हमने निकाल लिया। ये वाला अनरियलाइज प्रॉफिट क्या यहाँ पे निकलेगा? अभी तो नहीं निकलेगा, यहाँ पे नहीं आएगा। हम लोग सब्सिडरी कर रहे हैं, एसोसिएट का ट्रीटमेंट अलग से करेंगे और वो हम दिखाएंगे आपको अलग से करके। अब इसका टोटल कर लेते हैं, Four seventy thirty five hundred, तो टोटल हो गया five hundred plus twenty five twenty, और ये था one four five zero plus fifty that is fifteen hundred. अब इसमें से पेरेंट और एनसीआई का हम लोग निकाल लेंगे। पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस में 520 में कितना पेरेंट का है, तो 520 ट्वेंटी इंटू एट्टी परसेंट सही है, 416 और minus equal to one zero four. तो ये नॉर्मल जा रहा है जैसे अभी तक हम लोग क्वेश्चन करते आ रहे हैं। फिर आता है working note number two. Working note number two में हम लोग क्या करते हैं, कैलकुलेट कर लेते हैं। कैलकुलेट, कैलकुलेशन ऑफ गुडविल, और इसमें हमारा आता है इन्वेस्टमेंट एट कॉस्ट, तो फेयर वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या है, इन्वेस्टमेंट कॉस्ट की फेयर वैल्यू क्या है, 500 शेयर कैपिटल है 500,000, उसमें से हमने 80% अक्वायर किया है और उसके लिए हमने दिया 4.25। ये डिटेल कहाँ है आपका एकदम स्टार्टिंग में क्वेश्चन के। 80% अक्वायर करते हैं, 4.25 पर शेयर इन कैश में पेमेंट करते हैं और इनके पास number of share, share capital कितनी थी, तो 500 का 80% इंटू 4.25 कितना था, कैलसी से अपने निकालेंगे, कैलसी, so this comes to 1700। Non controlling interest का वैल्यू दिया हुआ था 368 का, तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। आइडेंटिफाइबल नेट एसेट हमने निकाल लिया है, दैट इज़ 1500 अभी निकाला है ऊपर, तो इसकी वैल्यू आ गई 568। क्या गुडविल इम्पेयर हुआ है क्या, ये ऑन गुडविल इम्पेयर हुआ है क्या, गुडविल इम्पेयर हुआ है क्या, answer is yes, goodwill impaired हुआ था 150 का, 150 के का मतलब 150,000, तो 568 minus 150 that will be 418। So goodwill on date of consolidation, on date of acquisition ये रहा, ठीक है। तो गुडविल निकल गई अपनी। अब बात आती है हमारी वर्किंग नोट नंबर 3 की, calculation of what, non controlling interest.
एनसीआई कितना दिया हुआ था हमारे पास, था नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट 368। और इसमें पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस क्या हुए हैं 104 का। पोस्ट एक्विजिशन लॉस बोल सकते हो 104। क्या गुडविल इम्पेयरमेंट इसमें आएगी कि नहीं आएगी? बिल्कुल आएगी। गुडविल इम्पेयरमेंट कितने से आएगी? गुडविल इम्पेयरमेंट की एंट्री क्या होती है? Retained earning account debit, good, uh, NCI account debit to goodwill. तो रिटेन्ड अर्निंग में 80% जाता है, 20% एनसीआई में। एज द केस में भी यहाँ पे 20 का हिसाब किताब है। तो बेसिकली ये माइनस हुआ है, ये भी माइनस होगा क्योंकि इम्पेयर हो रहा, डेबिट हुआ एनसीआई। तो गुडविल इम्पेयरमेंट 150 का 20% that is 30। So this is 368 minus 104 minus 30, that comes to 234. So ये 234 आ गया। तो हमने क्या क्या कैलकुलेट कर लिया, हमने आइडेंटिफाइबल नेट एसेट कैलकुलेट कर ली, गुडविल कैलकुलेट कर लिया और एनसीआई कैलकुलेट कर लिया। इसके बाद हम लोग कैलकुलेट करते हैं कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस, ठीक है। लेकिन यहाँ पे consolidated reserve and surplus calculate करने से पहले हम लोग एसोसिएट का ट्रीटमेंट जो होगा उसको भी कैलकुलेट कर लेते हैं, जिससे कि हमें कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस बनाने में थोड़ी सी, थोड़ा सा वॉट अच्छा रहेगा, क्योंकि उसमें भी उसका इम्पैक्ट जाएगा। जैसे कि प्रॉफिट हुआ कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस में एसोसिएट की भी प्रॉफिट जाएगी, तो इसके हिसाब से तो अब बनाते हैं वर्किंग नोट नंबर 4। तो इसमें भी बनेगा statement of identifiable net asset of A, ठीक है, date of acquisition, changes, date of consolidation. यहाँ पे थोड़ा सा आपको सावधान रखना है, सावधानी रखनी है। इसका जो डेट ऑफ एक्विजिशन है वो फर्स्ट मार्च ऑफ जुलाई को हुआ है और इनका जो क्लोजिंग डेट है 1372 थर्टीएथ नवंबर है, मतलब नवंबर में इनका क्लोजिंग हो रहा है।
ठीक है, तो इसके लिए आपको एक फीलिंग आ रही है कि टाइम एडजस्टमेंट हमें करना पड़ेगा। ठीक है, आपको डेट के लिए कंफ्यूजन ना हो तो I will let you know कि कहाँ पे डेट दिया हुआ है। On first March 2007 P acquired 30% of A ordinary shares, मतलब कि ये फर्स्ट दिसंबर को एक्वायर हुआ, तो December is a opening date, so December Jan Feb 3 month का टाइम एडजस्टमेंट हमें करना पड़ेगा। ठीक है, तो इनके पास क्या क्या है डिटेल, इनका है रिटेन्ड अर्निंग। ठीक है, इनका हम लोग शेयर कैपिटल लेते हैं, आंसर इज नो, यहाँ पे शेयर कैपिटल नहीं आता, बस रिटेन्ड अर्निंग की एडजस्टमेंट हम लोग कर रहे हैं। 600 था प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दिया हुआ था, वही वैल्यू 600 हम लोग लिए हैं यहाँ पे, ये रहा। और क्लोजिंग डेट क्या है, आई मीन क्लोजिंग पे वैल्यू क्या है 1200, तो 600 का चेंजेस है, 600 1200, सॉरी। अब ये 600 जो चेंज हुआ है ये ओवर द पीरियड हुआ होगा, तो इसके पहले on the date of acquisition तक थ्री मंथ, थ्री मंथ का एडजस्टमेंट हमें इसको इधर करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, simply divided by twelve into three, तो six hundred into three divided by twelve that is one fifty, one fifty वहाँ से रिड्यूस होकर इधर आ जाएगा वैल्यू, इसकी वैल्यू हो जाएगी 750 और ये 450। इसमें से पेरेंट्स की कितनी होगी और एनसीआई की, एनसीआई होता नहीं बट पेरेंट का अगर बस निकाला जाए, पेरेंट का 30% स्टेक है, तो पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में थर्टी परसेंट अगर फोर फिफ्टी का लें तो ड्यूरिंग द ईयर प्रॉफिट अगर निकल जाएगा मेरा thirty percent, that is one thirty five. One thirty five हमने अर्न किया है, मतलब वो हमें मिलेगा बेसिकली, अर्न एसोसिएट नहीं किया है, लेकिन हमारी थर्टी परसेंट वहाँ पे इन्वेस्टमेंट थी तो उसका थर्टी परसेंट हमारे यहाँ आएगा। इसका इस कैलकुलेशन से आपको जो पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट है वो निकालना रहता है, जो हमारा निकल गया एसोसिएट के भी केस में। ठीक है? और एक वर्किंग नोट बना लेते हैं, वर्किंग नोट नंबर फाइव। ये क्या बनेगा, हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट को, calculation of investment carrying amount, calculation of investment की वैल्यू क्या है बेसिकली। वो बोला था ना इन्वेस्टमेंट अभी भी रिकॉर्ड नहीं हुआ है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, तो उसके लिए तो इन्वेस्टमेंट की कॉस्ट है टू फिफ्टी शेयर कैपिटल है, इसका थर्टी परसेंट हमने एक्वायर किया है फोर इस टू थ्री के रेशियो में, और उसके शेयर की वैल्यू है फाइव। सो टू फिफ्टी मतलब पाँच रुपया पर शेयर दिया हमने, two fifty into thirty percent into four divided by three hundred, फिर आया इंटू फाइव, तो ये फाइव हंड्रेड आ गया। ये फाइव हंड्रेड में सिक्योरिटी प्रीमियम कितना हुआ, फोर हंड्रेड का, और शेयर कैपिटल हुआ हंड्रेड का। क्लियर है? तो इसका एडजस्टमेंट आपको याद रखना पड़ेगा कि ये फोर हंड्रेड सिक्योरिटी प्रीमियम है, वन हंड्रेड शेयर कैपिटल है, जो अभी हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं किया गया है, तो इसको हम लोग रिकॉर्ड करेंगे जब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाएंगे। ठीक है, शेयर कैपिटल में इतना चला जाएगा, सिक्योरिटी प्रीमियम में वो वैल्यू चली जाएगी। और इसका क्या हुआ था, और इसमें से हम लोग पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट इसमें ऐड करेंगे। पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट अगर आपको एंट्री याद हो तो investment in associate account debit to share of profit, तो ये 135 अभी हमने कैलकुलेट किया। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ है, दैट इज़ इम्पेयरमेंट। इन्वेस्टमेंट की इम्पेयरमेंट क्वेश्चन में दी गई, तो इन्वेस्टमेंट की इम्पेयरमेंट कितनी है, 15 है, हम लोग कर देंगे और इसका टोटल निकाल देंगे। सो 500 प्लस 135 माइनस 50 दैट इज़ 620। अब ये 15 कहाँ से आया कोई पूछ रहा है, तो I will let you know. ये 15 जो हमारा वैल्यू है वो आया यहाँ से, in associate to be impaired by 15,000 at the year end, तो हमने इम्पेयर कर दिया उसको। अब हमारा जो वैल्यू आई मीन अब जो डिटेल बनेगी हमारी वो होगी वर्किंग नोट सिक्स में हम लोग बनाएंगे कंसोलिडेटेड रिजर्व एंड सरप्लस और रिटेन्ड अर्निंग क्या है। तो retained earning of holding company जो कि पी की है, तो इसकी रिटेन्ड अर्निंग है क्वेश्चन में दी हुई है, आप देख लीजिए एक बार, फिर भी बार बार ऊपर ये वन वन फोर फाइव हो गया, वन वन फोर फाइव। अब इसमें पोस्ट एक्विजिशन लॉस हुआ है तो माइनस हो जाएगा four hundred and sixteen, four hundred sixteen minus हो जाएगा। अब ये फोर हंड्रेड सिक्सटीन हमने जो statement of identifiable net asset बनाया था उससे ये फिगर आया, ठीक है। चलिए गुडविल इम्पेयरमेंट, गुडविल इम्पेयरमेंट यहाँ पे भी आएगी, हमने, अ, एन सी आई में किया था तो वन फिफ्टी का एट्टी परसेंट यहाँ पे आ जाएगा वन ट्वेंटी। क्या post acquisition profit of associate आएगा? आंसर इज आएगा, इसीलिए तो कैलकुलेट किए थे। वन थर्टी फाइव था। क्या इसकी इन्वेस्टमेंट इम्पेयरमेंट आएगी? Answer is yes, investment impairment आएगी इसकी। अब एक एडजस्टमेंट जो हमने छोड़ दी थी वो थी कि unrealised profit of stock by जो ए ने हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स मतलब पी के अभी बात कर रहे हैं ना, पी की रिटेन्ड अर्निंग कैलकुलेट कर रहे हैं, तो उसमें से, अ, नाइन्टी थाउजेंड की गुड्स पड़ी हुई हैं जिस पे इन्होंने फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट अर्न किया था। तो इस नाइन्टी थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट इंटू थर्टी परसेंट, मतलब जो प्रॉफिट है उसका थर्टी परसेंट हम लोग ओन करते हैं, तो ninety divided by one fifty into thirty percent, तो ये आ जाएगा nine. Ninety by one fifty into fifty into thirty percent. Okay, ये नाइन्टी वन फिफ्टी के बराबर है तो इसकी फिफ्टी कितनी होगी, मतलब प्रॉफिट एलिमेंट पहले निकाल लिए, फिर उस प्रॉफिट एलिमेंट का थर्टी का जो ये आया प्रॉफिट <clears throat> ninety divided by one fifty into fifty, इसमें ये टोटल प्रॉफिट एलिमेंट आ गया थर्टी का। अब इस प्रॉफिट एलिमेंट में हमारा कितना है, हमारा सिर्फ थर्टी परसेंट है, तो हमारे थर्टी परसेंट को हम लोग एलिमिनेट कर देंगे बस, मतलब हम घर में प्रॉफिट नहीं कमा रहे और बाकी का उसमें रहने देंगे, ठीक है। तो ये हो गया नाइन। ये इम्पोर्टेंट एडजस्टमेंट है, समझ में अगर आपको नहीं आया तो मैं दोबारा बता देता हूँ कि ये <clears throat> जब हम एसोसिएट की बात करते हैं तो एसोसिएट में हमारा पूरा कंट्रोल नहीं रहता, जितनी होल्डिंग रहती है, मतलब जितना परसेंट हम इन्वेस्ट करके रखते हैं उतना ही रहता है। मेरा थर्टी परसेंट प्रॉफिट था। हम अनरियलाइज प्रॉफिट में क्या करते हैं, जो खुद का कमाया हुआ प्रॉफिट अपने बुक्स में दिखा के रखते हैं उसको एलिमिनेट करते हैं, मतलब कि एक्चुअल प्रॉफिट दिखाते हैं। तो ये थर्टी परसेंट तो आपके एसोसिएट ने आपको बेच दिया और एसोसिएट का जो प्रॉफिट हुआ वो आपका प्रॉफिट हुआ है, लेकिन उसका थर्टी परसेंट ही आपका हुआ है, तो थर्टी का थर्टी परसेंट ही आपका, इसलिए हम वो थर्टी हटा रहे हैं। वाह, थर्टी थर्टी करके बेसिकली एसोसिएट की जितनी परसेंटेज रहेगी उतना प्रॉफिट आपको एलिमिनेट कर देना, एज सिंपल एज दिस। वो होगा रिटेन्ड अर्निंग, जब कंसोलिडेटेड रिटेन्ड अर्निंग बनाएंगे तब। अब इसका टोटल कर देते हैं अपने कैल्सी से, one one four five minus four one sorry four one six minus one twenty, okay okay कुछ ऐड कर देते हैं वन थर्टी फाइव, तो ये टोटल आ जाएगा सेवन ट्वेंटी, ठीक है, फिफ्टीन और नाइन, एक बार one one four five minus four one six minus one twenty plus one thirty five minus fifteen minus nine, seven twenty, perfect. तो ये सारी डिटेल हो गई हमें जो लगेंगी आने वाले वक्त में कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाने में। हमने एसोसिएट में समरी अगर यहाँ पे बनाई जाए एक, तो उसके हिसाब से स्टोरी क्या होगी, जो सब्सिडी में हम लोग करते थे वो तो करते ही थे, एसोसिएट में हमने क्या किया, एसोसिएट में हमने पहले <clears throat> उसकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू निकाली, इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू से हमें शेयर कैपिटल नया इशू करना पड़ा और हमें सिक्योरिटी प्रीमियम भी उसमें आया। ये हंड्रेड का था और ये फोर हंड्रेड का। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट पहले से प्री रिकॉर्डेड नहीं थी, तो इसलिए हमें ये एक स्टेप लेना पड़ा। और हमने क्या किया, हमने रिटेन्ड अर्निंग में से पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट निकाली। पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में से जो हमारे लिए थी पी के लिए, तो उसको थर्टी परसेंट हमने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रख लिया। ये दो बेसिक एडजस्टमेंट हमने की और कुछ नहीं किया एसोसिएट के लिए एक्स्ट्रा। क्लियर है? अभी रिटेन्ड अर्निंग को निकालने के लिए हमें टाइम एडजस्टमेंट का हेल्प लेना पड़ा, क्योंकि फर्स्ट मार्च को इन्होंने एक्वायर किया था, आई मीन इन्वेस्ट किया था एसोसिएट में, ठीक है। तो उसके लिए हमें टाइम एडजस्टमेंट थ्री मंथ की डालनी पड़ी। थ्री मंथ ही क्या, थ्री मंथ क्या क्या थे? दिसंबर था, जैन था और फैब था। मार्च का तो फर्स्ट डेट ही था, तो इसलिए मार्च हम लोग नहीं लिए। थ्री मंथ का एडजस्टमेंट टाइम एडजस्टमेंट में। तो एसोसिएट में यही दो चीज़ थी और बाकी तो हमारा पुराना ही था। एक और एसोसिएट में जो नई चीज़ थी वो अनरियलाइज प्रॉफिट का जो एडजस्टमेंट हुआ वो रिटेन्ड अर्निंग से हुआ। रिटेन्ड अर्निंग से हमने अनरियलाइज प्रॉफिट जो 90 स्टॉक में पड़ा हुआ था पी के होल्डिंग के, उसमें से हमने जो पहले प्रॉफिट एलिमेंट है उसको बाहर किया, उस प्रॉफिट एलिमेंट में से हमारा जो प्रॉफिट जो है थर्टी परसेंट उसको हमने एलिमिनेट कर दिया। क्लियर है? ऑल गुड। चलिए अब करते हैं हम लोग question solve. Consolidated consolidated balance sheet. तो इसमें आएगा नॉन करंट एसेट में प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी में हम लोग थर्टीन हंड्रेड जो खुद की है और एट फिफ्टी सब्सिडरी की ऐड करेंगे, तो कितना हो गया thirteen hundred plus eight fifty, तो ये हो गया two one five zero. Details मैं आपको एक बार दिखा दूंगा। प्लांट एक बार डिटेल दिखा देते हैं, वहीं पे करते हैं, फिर यहाँ पे कर देंगे तो आपके लिए इजी रहेगा। थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं। हम्म।
चलिए, तो प्रॉपर्टी है तो thirteen hundred plus eight fifty क्या ये ऐड होगा? आंसर इज नो। उसके ऊपर हमारा कंट्रोल ही नहीं है तो ऐड किस लिए होगा? Two one five zero. Plant and equipment four fifty plus four fifty plus two hundred and ten. अब इसमें फिफ्टी का हमने एडिशन किया तो थर्टी का डेप्रिसिएशन किया था, तो ये हो गया सिक्स एट्टी। समझ में आ गया? फोर फिफ्टी में से हमने क्या अभी फिफ्टी का एक्सेस फेयर वैल्यू था तो हमने statement of identifiable net asset में फिफ्टी ऐड किया तो एडिशनल डेप्रिसिएशन चार्ज किया तो plus fifty minus thirty that will be six eighty. Okay, goodwill, goodwill आएगी बाद में ले लेंगे। गुडविल हमने पहले से कैलकुलेट किया हुआ है तो गुडविल हमारी यहाँ है फोर हंड्रेड एंड एटीन की, तो वो रहेगी रहेगी। Investment eighteen twenty five, eighteen twenty five में से माइनस हो जाएगा सेवनटीन हंड्रेड का जो सब्सिडी का इन्वेस्टमेंट है, और इसको हम लोग कर देंगे अदर इन्वेस्टमेंट बोल के one eight two five minus seventeen hundred. Subsidy की इन्वेस्टमेंट नहीं दिखाते, उसके जगह पे हम उसके एसेट्स को दिखाते हैं। हम लोग बचपन से मतलब शुरू से ऐसे सम्स करते आए हैं, तो इसमें से लेकिन ये तो हो गई सब्सिडरी की इन्वेस्टमेंट। एक इन्वेस्टमेंट जो यहाँ पे आएगी आएगी वो है इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट जो अभी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं की गई है, उसकी वैल्यू क्या थी? उसकी वैल्यू क्या थी? सिक्स ट्वेंटी। हमने एक नोट्स टू अकाउंट्स भी बनाया था, मतलब एक वर्किंग नोट भी बनाया था। अब आते हैं इन्वेंट्री के बारे में, तो फाइव फिफ्टी प्लस टू थर्टी तो हो ही जाएगा। अब इसमें से हम लोग unrealised profit minus twenty minus nine दोनों अनरियलाइज प्रॉफिट्स को हटा देंगे, ये पेरेंट में है तो फाइव फिफ्टी। अब लोग एसोसिएट का क्यों हटा रहे हो भाई साहब? एसोसिएट के ही बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अनरियलाइज प्रॉफिट है तो इसलिए हटा रहे हैं, ठीक है। रिसीवेबल थ्री हंड्रेड और थ्री फोर्टी का है, three hundred plus three forty, three hundred plus three forty, क्या इसमें कोई भी एडजस्टमेंट थी? जी हाँ, फिफ्टी की कॉन्ट्रा थी जो सब्सिडी और पेरेंट के बीच में थी, एक ट्वेंटी की भी थी जो कि एसोसिएट से थी, उसको हम लोग कहाँ कॉन्ट्रा के एडजस्टमेंट इसमें नहीं करते। तो ये होगी five ninety. Cash one twenty plus fifty that is one seventy, clear है। फिर शेयर कैपिटल आ गया, शेयर कैपिटल में हंड्रेड ऐड हो जाएगा जो हमने अभी बात किया था कि जो नया शेयर कैपिटल इशू हुआ है, और सिक्योरिटी प्रीमियम में फोर हंड्रेड जो हमने इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट की एंट्री रिकॉर्ड की है उसके हिसाब से, तो ये नाइनटीन हंड्रेड हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका टू फिफ्टी प्लस फोर हंड्रेड, तो नाइनटीन हंड्रेड प्लस ये हो जाएगा सिक्स फिफ्टी आई गेस यो। और हमने रिटेन अर्निंग सात सौ बीस अभी कैलकुलेट किया ही था।
और एनसीआई हमने कैलकुलेट किया था 234 का, तो ये सारी कैलकुलेटेड वैल्यूज़ हैं पहले से ही। ये बेसिकली टोटल है इसका। तो यहाँ से नॉन टेन परसेंट लोन, मतलब ये वैल्यू यहाँ पे है। Ten percent loan loan notes है five hundred plus three hundred, eight hundred simple. Current liabilities में ट्रेड पेबल फाइव ट्वेंटी और थ्री थर्टी माइनस फिफ्टी हो जाएगा। Contra adjustment five twenty plus three thirty minus fifty, that is also eight hundred. और income tax three thirty plus seventy that is four hundred. Total कर लेते हैं, nineteen hundred plus six fifty plus seven twenty plus two thirty four plus eight hundred plus eight hundred plus four hundred. So this comes to five five zero four. इन सारे का नोट्स टू अकाउंट्स आपको बनाना है, जिसका वर्किंग नोट नहीं बना। हम लोग यहाँ पे फटाफट करने के लिए करते हैं। जो ऐड और लेस हम लोग कर रहे थे ना प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट का, तो आप उसका पीपीई का एक वो नोट्स टू अकाउंट्स बनाएंगे बैलेंस शीट के नीचे जैसे बनता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि ऐसे ही करके एग्जाम में आ गया भाई। Two one five zero plus six eighty plus one two five I guess, plus six twenty plus seven five one plus five ninety, ninety लग रहा है तो plus one seventy, four hundred eighteen goodwill का plus four hundred and eighteen. So this comes to five five zero four. Clear है? तो ये रही आपकी पूरी की पूरी एंट्री। अगर यहाँ पे मैं लिखना चाहूँ तो मैं लिख देता हूँ, जिससे कि आपको थोड़ा इजी रहेगा। प्लांट एंड इक्विपमेंट की four fifty plus two hundred and ten plus fifty minus thirty, आप ऐसा वर्किंग नोट में भी लिख सकते हैं। सिक्स एट्टी हो गया, गुडविल अगर डालनी गई तो ये फोर हंड्रेड एंड एटीन हो गया। इन्वेस्टमेंट आपका सिक्स ट्वेंटी, अदर इन्वेस्टमेंट आपका वन ट्वेंटी फाइव बचा था। Inventory five fifty plus two thirty minus twenty minus nine that is seven fifty one.
रिसीवेबल है 300 plus 340 minus 50, that is 590। Cash 120 plus 50, no adjustment. और इसका टोटल आया था 5504 if I am not wrong. Okay, equity and liabilities में आ जाएगा शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल में एक चीज़ है वो ऐड हो जाएगी जो इस बार की एसोसिएट की इन्वेस्टमेंट है, दैट विल बी 1900। फिर सिक्योरिटी प्रीमियम आपका 250 प्लस 400, 650। रिटेन्ड अर्निंग हमने कैलकुलेट किया था तो वर्किंग नोट में वो पहले से दिया हुआ है। 10% लोन नोट्स थे वो थे आपके शायद 800, उसका ब्रेकअप। और एनसीआई हमारा था 234 का। ट्रेड पेएबल का ब्रेकअप होगा 520 प्लस 330 माइनस 50 था, मतलब कॉन्ट्रा 50 का। This also comes 800। Income tax 400, तो इसका भी टोटल 5504। तो क्वेश्चन को अगर समराइज़ कर दिया जाए तो पहले से ही सब्सिडरी की हमें एडजस्टमेंट आती थी, एसोसिएट की एडजस्टमेंट दो तीन हमने इसमें नहीं सीखी। पहले की अनरियलाइज प्रॉफिट को हम लोग कंसोलिडेटेड रिटेन्ड अर्निंग बनाएंगे तो वहाँ से एडजस्ट करेंगे, और रिटेन्ड अर्निंग की पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट को हमने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में लेना है और अनरियलाइज प्रॉफिट का सिर्फ 30% लेना है, ठीक है। और इन्वेस्टमेंट यहाँ पर रिकॉर्डेड नहीं थी तो इन्वेस्टमेंट को हमें रिकॉर्ड करना था। रिकॉर्ड करने की वजह से हमें शेयर कैपिटल में और सिक्योरिटी प्रीमियम में वैल्यूज़ को पुट करनी पड़ी बस। और इन्वेस्टमेंट बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड भी नहीं था तो 620 की इन्वेस्टमेंट हमने रिकॉर्ड की as a investment in associate. यहाँ पे हमने लिखा है कि नहीं, इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट लिख सकते हो। So that's it about this question. We will move forward to the next question. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। अगर नहीं आया तो प्लीज़ लेट मी नो कि question number 57 and the doubt is this this this, so we will get back to you as soon as possible.
तो अब इसके बाद अगला क्वेश्चन करते हैं। 57 के बाद आता है 58 जो कि हम लोग करेंगे अभी। 58 क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग, दमदार और मज़ेदार है। हल्का सा इसमें एक एडजस्टमेंट है जो आपको बताएगा कि प्योर एसोसिएट मतलब प्योरली एसोसिएट के क्वेश्चंस में ही देखने को मिलेगा आपको। तो चलिए देखते हैं क्या है वो। क्वेश्चन स्टार्ट होने से पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले उस सवाल से हम लोग ये पूछते हैं कि सवाल में क्या सवाल है। तो यहाँ पे सवाल है कि आपको सी बी एस बनाना, that stands for consolidated balance sheet of the P group as at thirty September two thousand eight. कोई नहीं, हमें बनाना है। और below are the balance sheet of three entities as at September 2008। अभी आपको ये बात नहीं पता है कि कौन सी सब्सिडरी है कौन सी एसोसिएट, बट देख के लग रहा होगा कि यही है और figures are in thousand. Non current asset में आ गया प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट और <clears throat> इन्वेस्टमेंट आ गई है और इनका टोटल ये रहा। करंट एसेट सिक्स थाउजेंड और सबका टोटल ये रहा। और share capital ten, retained earning, non current liabilities and current liabilities और टोटल ये रहा। ये डिटेल्स दिए हुए हैं। Basically these are the separate financial statements के डिटेल्स हर एक कंपनी के। Further information, P acquired 75% of the equity share capital of S as several years ago, बहुत साल पहले की बात है, ठीक है। 75 मतलब 25% का एनसीआई होगा और ये सब्सिडरी ही होगी, मतलब S stands for subsidiary in this particular question. मतलब सब्सिडरी कंपनी है लेकिन उसका नाम एस लिमिटेड है। पेइंग सिक्स थाउजेंड मतलब छः हज़ार उनको कैश में देके सिक्स थाउजेंड रुपीज़, ये जो फिगर्स आ रही हैं थाउजेंड है। At this time the balance sheet of S retained earning was three million, three million था। कोई नहीं, ये नॉर्मल डिटेल है। और ये कहाँ यूज़ होती है हमारे statement of identifiable net asset का। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लूँ हम्म, तो बेटर रहेगा। P acquired thirty five sorry thirty percent of the equity share capital of A on first October two thousand six, first October two thousand six को एक्वायर किया गया है। Paying seven lakh fifty thousand in cash at first October two thousand six, the balance on retain, और इसकी रिटेन अर्निंग की वैल्यू थी। ये भी हमें कहाँ यूज़ होगा, ये हम जो रिटेन अर्निंग में पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट निकालेंगे एसोसिएट के पर्पज़ के लिए, statement of identifiable net asset की तरह हम लोग वहाँ पे यूज़ करते हैं इसको calculation of post acquisition profit की तरह एसोसिएट के पर्पज़ के लिए, तो वहाँ पे यूज़ होगा ये। और इन्वेस्टमेंट की वैल्यू के लिए प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था, प्रीवियस क्वेश्चन में हमें क्वेश्चन कि जो ये वाली एंट्री थी, मतलब जो एसोसिएट की एंट्री थी वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में आई ही नहीं थी, उसके वजह से हमें शेयर कैपिटल और सिक्योरिटी प्रीमियम में भी एक एंट्री डालनी पड़ी थी। बट इस क्वेश्चन में वैल्यू दी हुई है और इसमें अगर कोई चेंजेस होता है तो उसको इनकॉर्पोरेट करके हमें डालना होगा। इसमें शेयर कैपिटल और शेयर प्रीमियम नहीं आएगा ऑफकोर्स, क्योंकि पहले से एंट्री पड़ी हुई है और इन्होंने कैश भी दिया है, तो basically that is not an issue. और कैश में कोई एडजस्टमेंट आएगा, मतलब एंट्री रिकॉर्डेड है। During the year P sold goods to A for 1 million. Okay, 1 million के लिए पी ने, पी ने गुड्स सोल्ड किया ए को, 25% मार्कअप है at the year and A still held 1 quarter of this. A के स्टॉक में अभी भी 1 क्वार्टर मतलब 1/4 अभी भी बचा हुआ है 1 मिलियन का, मतलब वो हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो ये बेसिकली अनरियलाइज प्रॉफिट के लिए एंट्री है और यही इस क्वेश्चन का यूनिकनेस है, यही चीज़ इसको यूनिक बना देती है, ठीक है। और वो कैसे, वो हम डिस्कस करेंगे जब क्वेश्चन करेंगे। फिर बात आती है as a result of this trading P owed two lakh fifty, मतलब 1 मिलियन 10 लाख होता है उसका two lakh fifty by A at a reporting date. This agrees with the amount included in A trade payable. इनको रिसीवेबल, ए का रिसीवेबल, ए का पेबल, एक कॉन्ट्रा है। कॉन्ट्रा का हमें कोई मतलब है क्या? कॉन्ट्रा का कोई मतलब है क्या एसोसिएट के अकाउंटिंग में? आंसर इज नो, इसका कोई हमें यूज़ दिखाई नहीं दे रहा है। At, uh, 30th September 2008, it was determined that the investment in associate was impaired by 35. अब ये क्या है? इन्वेस्टमेंट इम्पेयरमेंट। तो जो कैरिंग वैल्यू निकालेंगे, कैरिंग अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट, तो उसमें 35,000 हमें रिड्यूस करना पड़ेगा क्योंकि इन्वेस्टमेंट इम्पेयर्ड हो गई है। अब कैसे हुई कैसे नहीं हुई उसका हमें कोई मतलब नहीं है, बोला है करना है तो हम लोग करेंगे। और नॉन अब कैसे होगी, उसकी वैल्यू कम हो गई होगी, उसमें कोई एडजस्टमेंट हो गया होगा बेसिकली। और अगर आपको पता है एस एफ एस में वैल्यू क्या होती है, कॉस्ट पे होती है। सी एफ एस में तो इम्पेयरमेंट होता है या नहीं होता है, बट अगले साल जो ये वैल्यू रहेगी तो कॉस्ट पे ही आती है। मतलब इस साल इम्पेयर करें तो कॉस्ट से इम्पेयर करते हैं, फिर अगले साल इम्पेयर करेंगे तो भी कॉस्ट। जैसे कि ये 10 रुपये की कॉस्ट है, इम्पेयर किया हमने 2, तो ये वैल्यू आ गई इस फाइनेंशियल ईयर की 8। लेकिन जो अगले साल हम अगर 3 का इम्पेयरमेंट करेंगे फिर 10 से इम्पेयरमेंट करते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो वैल्यू आएगी 7, मतलब ये 8 एस एफ एस में नहीं जाता है, समझ रहे हो क्या? अ, ऐसे समझाता हूँ कि ऐसे समझिए, Uh, कोई भी आपके यहाँ एसेट है, इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट आपके जो पर्टिकुलर कंपनी है, मान लीजिए सब्सिडरी एसोसिएट है, तो उसके बुक्स ऑफ अकाउंट्स में हमेशा कॉस्ट पे दिख रही है, ठीक है। और कॉस्ट कांस्टेंट है क्योंकि आपने दस ही रुपया लगाया था, अब उसमें इम्पेयरमेंट हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, वो जो इम्पेयरमेंट की एडजस्टमेंट हो रही है वो हर साल होगी उसी कॉस्ट के वैल्यू से लेके। तो सच क्या है, एक्चुअल जो असली सच है वो है कि ये कॉस्ट है और ये आप इम्पेयर कर रहे हो, ये आपकी एडजस्टमेंट है। तो ये बेसिकली यहाँ के लिए मैं बता रहा था कहाँ से कहाँ चले गए। हाँ, इन्वेस्टमेंट की इम्पेयरमेंट को लेके नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट की वैल्यू दी हुई है हमारे पास, NCI are valued using fair value method, कोई नहीं, the fair value of the non controlling interest at the date of acquisition was 1.6 million, कोई दिक्कत नहीं है, हमें वैल्यू दी गई, हम यूज़ कर लेंगे। तो इसमें क्या क्या है बेसिकली, एक जो पहला पॉइंट है इसमें, पहला पॉइंट है हमें जिसकी मदद से हम आइडेंटिफाइबल नेट एसेट निकालते हैं, फिर गुडविल निकालेंगे, फिर एनसीआई तक पहुंचेंगे उसकी मदद से। और ये एसोसिएट के रिलेटेड है, एसोसिएट के लिए हम लोग इसमें रिटेन्ड अर्निंग या फिर पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट के लिए यूज़ करते हैं इसको, जैसे प्रीवियस क्वेश्चन में किया था हमने, जिससे याद हो आपको तो कितना आया था उसका रिटेन्ड अर्निंग, वन थाउजेंड, हाँ सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड था, तो फोर फिफ्टी, फोर फिफ्टी हो गया था ऐसा वो वाला। During the, during the year P sold goods to A for 1 million, और ये वाली अनरियलाइज प्रॉफिट की ये यूनिक एंट्री जिसको हम लोग देखेंगे, और बाकी तो ये कॉन्ट्रा का कोई इम्पैक्ट नहीं है, इम्पेयर कर देना। और ये एनसीआई। फटाफट क्वेश्चन करते हैं, चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहले अपने सब्सिडी को करेंगे। सो सॉल्यूशन कलर चेंज कर लेते हैं, I know green ले लेते हैं। पहले बनाते हैं working note number 1। Working note number में एज यूजुअल हम लोग बनाएंगे statement of identifiable net asset, उसमें आता है date of acquisition, changes and फिर आता है डेट ऑफ कंसोलिडेशन। सब्सिडी के लिए है तो शेयर कैपिटल इसका दिया हुआ है 1000 क्वेश्चन में, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। रिटेन्ड अर्निंग 3 मिलियन था, 3 मिलियन में मतलब 30 होता है, तो अगर रुपीज़ इन थाउजेंड, अगर आई मीन 60 होता है, रुपीज़ इन थाउजेंड लिखोगे तो ऐसे आएगा। और क्लोजिंग में क्या दिया हुआ है, क्लोजिंग में, क्लोजिंग में रिटेन्ड अर्निंग है 5500, तो चेंजेस आ जाएंगे हमारे पास। ये हो गई 5500 और 2500 की चेंजेस आ गए, तो ये वैल्यू आ गई 4000 और ये वैल्यू आ गई 2500।
पी का कितना है 75% और एनसीआई का कितना है 25%। एनसीआई कहाँ गया कैल्सी अपना 25 75 1875 minus equal to 625। और इसके बाद हम लोग क्या कैलकुलेट करते हैं, working note number 2, colour change कर लेते हैं, calculation of goodwill, calculation of goodwill. किसकी इच्छा है, विल है कि गुड विल कैलकुलेट की जाए। I know अच्छा जोक नहीं था। सो इन्वेस्टमेंट कितनी है इन सब्सिडरी दिया हुआ है यहाँ पे, फिगर दिया हुआ है हमारा, ये 6000 नहीं है 5000 है। हमेशा 5 और 6 क्यों डिटेक्ट होता है। सो ये 5000 हो गया, थोड़ा सा स्लाइटली चेंज। और एनसीआई हमारा 1.6 मिलियन मतलब 1600। आइडेंटिफाइबल नेट एसेट हमने अभी निकाला है दैट इज़ 4000। तो ये ऐड हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी 2600। तो ये आ गई goodwill on date of acquisition. कोई इम्पेयरमेंट है क्या गुडविल में? आंसर इज नो, तो हम लोग क्यों करेंगे। फिर बात आती है एनसीआई की, तो working note number 3 calculation of NCI, ये 625 ऐड हो जाएगा पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस में, पहले से 1600 था, तो NCI on acquisition is 1600 plus post acquisition changes that is 625 I guess, हाँ 625 plus 1600 that is 225, 2225।
अब एसोसिएट की भी कुछ काम कर लेते हैं। वर्किंग नोट नंबर फोर, अब हम लोग कैलकुलेट करेंगे post acquisition profit in A. So calculation of post acquisition profit in associate that is A, और यही सेम फॉर्मेट रहेगा, statement of identifiable net asset जैसे बनाते हैं। So date of acquisition, changes और date of consolidation. Retained earning हमारी यहाँ पे आएगी, 1.5 मिलियन था तो ये 1500 हो जाएगा। और क्लोजिंग में रिटेन्ड अर्निंग कितना है वो देख लेते हैं। ये 1.5 मिलियन ओपनिंग का दिया हुआ है, क्लोजिंग का ये रहा टू फाइव ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, तो 1000 का चेंज दिख रहा है यहाँ पे। अच्छा, क्या इसमें टाइम एडजस्टमेंट है क्या? ये फर्स्ट अक्टूबर को आ, हुआ है, मतलब एक्वायर हुआ है और थर्टी सितंबर की क्लोजिंग है, तो ये बेसिकली ऑन स्टार्टिंग डेट है, तो इसमें टाइम एडजस्टमेंट नहीं है। तो इसमें पेरेंट कंपनी जो पी है हमारी उसका क्या होगा शेयर, तो post acquisition profit parent company का थर्टी परसेंट होगा, दैट विल बी थ्री हंड्रेड। तो ये वैल्यू आ गई। अब आगे हम लोग क्या कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे इन्वेस्टमेंट की value. Working note number five I guess, calculation of investment in associate. तो कितना है cost of investment, seven lakh fifty thousand था, तो ये हो जाएगा सेवन फिफ्टी। इसमें पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस क्या हुए अभी हमने निकाला थ्री हंड्रेड के, और इसमें एक इम्पेयरमेंट लॉस है जो क्वेश्चन में ऊपर दिया हुआ है थर्टी फाइव का। ये रहा क्वेश्चन, सॉरी या ये रहा एसोसिएट को हमें इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट को हमें इम्पेयर करना है by thirty five thousand, so rupees are in thousand, तो थर्टी फाइव आ गया वहाँ पे। और एक एडजस्टमेंट होगा वो अनरियलाइज प्रॉफिट का होगा। अनरियलाइज प्रॉफिट कितना है, वो निकालने के लिए आपको ये डेटा देखना पड़ेगा कि वन मिलियन मतलब दस लाख छः ज़ीरो अगर तीन हटा दिया जाए तो वन थाउज़ेंड इसका वन फोर्थ बचा था, ठीक है, वन थाउजेंड का वन फोर्थ बचा था और इसमें इन्होंने प्रॉफिट कमाया ट्वेंटी फाइव, तो इसकी वैल्यू वन ट्वेंटी फाइव की होगी, तो कितना आया one thousand into sorry divided by four, और इसको वन बाई फाइव भी लिख सकते हैं, twenty five by one by five हो जाएगा, सो डिवाइडेड बाई फाइव, तो फिफ्टी आया। इस फिफ्टी में हमारा कितना परसेंट है, आई गेस थर्टी परसेंट, तो वो आ गया फिफ्टी। अनरियलाइज प्रॉफिट कितना है, फिफ्टीन का। और इसकी एडजस्टमेंट कैसे होगी, अ, तो हम इक्विटी मेथड अगर फॉलो करते, अगर आपको पहले भी बताया था पहला क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट में इक्विटी मेथड फॉलो करके दिखाया था हमने। Sorry for the background noise, और थोड़ा सा इसके लिए मैं आपको वर्किंग करके दिखा देता हूँ। इक्विटी मेथड के हिसाब से जो हमने पहला क्वेश्चन किया था, अगर आपको याद हो, तो उसमें बोला था कि कोई भी प्रॉफिट आए तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट करिए और in associate to share in profit, तो 300 इस केस में है, तो इसकी वजह से हमने 300 बढ़ा दिया। और जैसे कि इन्वेस्टमेंट इम्पेयर हुआ तो वैसे ही यहाँ पे सीपीएल, इसको भी सीपीएल लिख सकते हैं, CPL account debit to investment in associate, ये इम्पेयरमेंट की कि पैंतीस ये कम हो गया। तो ये दो एडजस्टमेंट अगर आपको समझ में आ रही है कि हमने अभी क्या किया था पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट में, इसको क्या किया, अगर हमें एंट्री वाइज दिखाना हो तो ये थ्री हंड्रेड और थर्टी फाइव को हम लोग ऐसे दिखाएंगे, investment account, investment in associate accounts debit to share in profit और सीपीएल, ठीक है। और सीपीएल अकाउंट एक कंसोलिडेशन में जो एंट्री पड़ेगी मैं उसकी बात कर रहा हूँ। शेयर ऑफ प्रॉफिट आपके उसमें एंट्री पड़ती है, यहाँ पे सीपीएल से जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, सिंपल है, वही बात है। तो ये थ्री हंड्रेड आपने अपने इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बढ़ा ली, ठीक है, थर्टी फाइव आपने रिड्यूस कर दी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू। अब जो इम्पेयरमेंट लॉस हो रहा है उसको कहाँ से एडजस्ट करेंगे, पीएनएल से एडजस्ट करेंगे। सीपीएल अकाउंट डेबिट ये कहाँ कितना आया था, वन मिलियन था आपके पास, उसमें से वन फोर्थ बचा है, twenty five by one twenty five, पच्चीस परसेंट आप कमा रहे हो और उसका thirty percent that comes to Fifteen, basically fifty into thirty percent. अब इसको कहाँ से एडजस्ट करेंगे? ये बोलोगे कि आप ए के स्टॉक का है, बिल्कुल है, ये वैल्यू कहाँ है, ए के स्टॉक में है, लेकिन हमें सीपीएल में जो एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी वो कहाँ से, यहाँ पे ए का स्टॉक है क्या, जो हम पी के, पी एक पेरेंट कंपनी है, पेरेंट कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में हम एडजस्टमेंट कर रहे हैं। किसके? पेरेंट कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एडजस्टमेंट कर रहे हैं, मतलब consolidated profit and loss account parent के बुक्स ऑफ अकाउंट्स में बनता है। यहाँ पे पी ने गुड सेल किया है ए को, तो पी के स्टॉक में तो नहीं है, पी के पास क्या है, इन्वेस्टमेंट, तो ये जो एडजस्टमेंट होगी वो होगी इन्वेस्टमेंट से, to investment in associate, that will be fifteen, और यहाँ पे अनरियलाइज प्रॉफिट माइनस हो जाएगा। क्लियर है? पहले हम लोग अनरियलाइज प्रॉफिट स्टॉक से माइनस करते थे, लेकिन इस केस में अलग है। यही इस क्वेश्चन का यूनिकनेस था जो मैंने अभी आपको करके एंट्री के द्वारा बताया, इक्विटी मेथड फॉलो करके। तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू आ गई वन थाउजेंड। क्या ये वर्किंग नोट करना है? एब्सोल्युटली नो, कोई ज़रूरत नहीं, आप डायरेक्टली ऐसे लिखिए, आंसर एकदम सही है। तो ये एसोसिएट की अकाउंटिंग का बहुत ही इम्पोर्टेंट और अच्छा पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है। ये कब हुआ? जब पेरेंट ने एसोसिएट को माल बेचा, तो पेरेंट के पास तो स्टॉक नहीं है, तो उसकी एडजस्टमेंट होगी इन्वेस्टमेंट से। क्लियर है? ओके। अब बस एक चीज़ बनाना बाकी रह गया हमारा, वो है कंसोलिडेटेड रिटेन्ड अर्निंग, और वो हम बनाने जा रहे हैं working note six. So calculation of consolidated retained earning, ये किसमें बनेगी? पी के अकाउंट में बनेगी। तो रिटेन्ड अर्निंग ऑफ पी कितना है देख लेते एक बार। ये रहा सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो यहाँ लिख दिए seven thousand five hundred. Post acquisition changes, post acquisition changes One eight seven five S का है और एक और है पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस ए का थ्री हंड्रेड और ये कहाँ से आया? Statement of identifiable net asset जो हम लोग बनाए थे वहाँ से। इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट के पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस में थ्री हंड्रेड है। इसमें इम्पेयरमेंट लॉस है वो है थर्टी फाइव का और अनरियलाइज प्रॉफिट है फिफ्टीन का। तो बेसिकली अल्टीमेटली जो इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट है वो कितना हुआ? Three hundred minus thirty five minus fifteen that is two fifty से इंक्रीज हुआ plus seven thousand five hundred plus one eight seven five total आ गया नाइन सिक्स टू फाइव। बस अब बनाते हैं अपना कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट। ऊपर ही बना दिया जाए क्या? क्या बोल रहा हूँ? चलिए बनाते हैं। तो बनाते हैं ऊपर ही कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट। थोड़ा सा जूम आउट कर लिया हमने। So consolidated balance sheet on thirtieth September two thousand eight, clear है? तो एन सी ए हो गया non controlling asset, non current asset sorry. PPE अपना आ गया property plant and equipment fourteen thousand seven thousand five hundred अपनी कैलसी आ जा भाई फोर्टीन थाउजेंड। कोई इसमें एडजस्टमेंट है क्या? क्या एसोसिएट ऐड होगा क्या? Answer is no. So two one five hundred हो गया। ये इन्वेस्टमेंट इनकी है टेन थाउजेंड की, तो ये टेन थाउजेंड इन्वेस्टमेंट है, लेकिन इसमें आपके इन्वेस्टमेंट में किसका कितना है, इसमें सब्सिडरी की इन्वेस्टमेंट छुपी हुई है, ठीक है, तो उसको हमें निकालना पड़ेगा। पहली बात तो इन्वेस्टमेंट डाल लेते हैं यहाँ पे। इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट जो हमारा कैलकुलेट किया हुआ है वो वन थाउजेंड है। फिर आ जाएगा other investment, so ten thousand जो वैल्यू है उसमें से तो अदर इन्वेस्टमेंट हमारा हो जाएगा टेन थाउजेंड, तो टोटल इन्वेस्टमेंट है, उसमें से आपकी फाइव थाउजेंड सब्सिडी की और सेवन फिफ्टी एसोसिएट की कॉस्ट की बात कर रहा हूँ जिस पे ख़रीदा गया था। तो ten thousand minus five thousand minus Seven fifty that will comes to four two five zero. ये इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट वन थाउज़ेंड है, ये पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस को मिला के, ठीक है। लेकिन जो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट थी एसोसिएट की वो यहाँ पे ली गई हुई है। सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड में इन्होंने एक्वायर किया था, ये रहा सेवन लाख फिफ्टी, तो उसकी वैल्यू यहाँ पे हमने माइनस कर दी तो फोर टू फाइव ज़ीरो। क्लियर है? ओके। फिर आपका आ गया करंट एसेट, तो इसमें कोई चेंजेस है नहीं। करंट एसेट में कॉन्ट्रा आएगा क्या? कोई कॉन्ट्रा नहीं आएगा क्योंकि वो एसोसिएट से रिलेटेड है। तो ये आ गई asset side, asset two one five hundred. और एक चीज़ जो हम भूल गए वो है गुडविल, वो है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड की, जो यहाँ पे नहीं है, कंसोलिडेशन में आएगी। One thousand four two five zero plus nine thousand twenty five hundred plus twenty six hundred plus one thousand four two five hundred four two five zero. Okay, तो ये आ गई आपकी twenty eight three fifty. Clear है? और शेयर कैपिटल आपका equity share capital, equity and liabilities में शेयर कैपिटल आपका टेन थाउजेंड, रिटेन्ड अर्निंग हमने कैलकुलेट की है nine six two five, N C I हमने कैलकुलेट की है वो है टू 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 फाइव, दिखा दूंगा अगर देखना है तो। और उसके बाद हमारा non controlling non current liabilities वो है eight thousand plus one two five zero, that will be nine two five zero. और करंट लायबिलिटी है four thousand plus two thousand हो गया six thousand five hundred plus five hundred seven thousand two hundred fifty. इसका भी टोटल कर लेते हैं टेन थाउजेंड। ये कैल्सी पे भी किया जा सकता था, लेकिन एक एडजस्टमेंट जो थी वो इम्पोर्टेंट थी, इसलिए हमने इसको कैल्सी पे नहीं किया। Are you getting my point? तो इसकी वैल्यू आ गई थर्टी एट थ्री फिफ्टी और इसकी भी थर्टी एट हमने ट्वेंटी एट लिख दिया। एक बार एक चेक कर, twenty five hundred, twenty one thousand five hundred plus two thousand six hundred plus one thousand. पहले से लोग कैलकुलेट करके बोल रहे थे अरे सर गलत लिख दिया, गलत लिख दिया, तो प्लीज़ कंट्रोल या थर्टी एट थ्री फिफ्टी।
ओके, तो ये रहा आपका क्वेश्चन। अब बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। आ, इस क्वेश्चन में यूनिक क्या था, समरी हम लोग हमेशा बनाते हैं तो इस बार भी बना देते हैं। क्वेश्चन की समरी ये है कि जब अनरियलाइज्ड प्रॉफिट एसोसिएट में है तो उसकी एडजस्टमेंट इन्वेस्टमेंट से होगी। That's all, this is all about the question. और बाकी सब क्वेश्चन पहले जैसा था। कॉन्ट्रा है तो उसको हम लोग लेते ही नहीं है, ठीक है। आप इन्वेस्टमेंट की वैल्यू में कंफ्यूज हो सकते हो कि टेन थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट थी, उसमें से हमने फाइव थाउजेंड तो सब्सिडी की हटा दी और उसमें से सेवन फिफ्टी हमने क्यों माइनस किया। इस दोनों ये कॉस्ट है तो कॉस्ट से कॉस्ट को एलिमिनेट किया तो एक्चुअल कॉस्ट आया अदर इन्वेस्टमेंट का, ठीक है। तो ये एक अगर आपको थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न है तो यहाँ पे भी हो सकता है और बाकी सब वही है, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिफ्टी एट के बाद क्या आता है कोई बताएगा? सो काउंट करना शुरू करो फिफ्टी से, फिफ्टी नाइन आएगा ऑफकोर्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do hit the subscribe button and let's start. Question number fifty nine, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। क्या बोलता है क्वेश्चन, फटाफट करते हैं, इजी क्वेश्चन है। Below are the balance sheet, ठीक है। डी फॉर एल और पी, यहाँ पे पी आप समझ रहे हो कि पी फॉर पेरेंट, तो वैसे मत समझो कि S for subsidiary, A for associate. ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, इन्वेस्टमेंट है। इन्वेस्टमेंट यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स दिया है कि one lakh sixty eight thousand इसमें ही है, seven lakh I mean six lakh seventy two thousand उसमें, ठीक है। उसका टोटल यहाँ पे दे दिया गया है। करंट एसेट में इन्वेंट्री हो गई आपकी और ये वैल्यू सिक्स फोर्टी है, क्या लिखा हुआ इधर, हाँ ये सिक्स फोर्टी है। और वैसे रिसीवेबल हो गया, बैंक हो गया, इक्विटी हो गया और ordinary share capital, current liability, state payable और टैक्सेस, ठीक है। You are required, you are also given the following information. हमें सी वी एस कैलकुलेट करना है। डी अक्वायर्ड शेयर्स इन कितना shares, six lakh seventy two thousand shares on first Jan two thousand, जिस समय उसकी रिटेन्ड अर्निंग थी रुपीज़, आई मीन अर्निंग नहीं थी, लॉस था फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का। ओके, डी ने एक्वायर किया पी के one lakh sixty eight thousand shares. Okay, उस समय उसकी रिटेन्ड अर्निंग थी Rupees one lakh forty thousand इसमें अर्निंग है, लॉस नहीं है। एक इम्पेयरमेंट टेस्ट हुआ, impairment test at the year shows the goodwill for L remain unimpaired but the investment in P has impaired, but the investment goodwill unimpaired है, इन्वेस्टमेंट इम्पेयर्ड हो गया, ठीक है। तो D group values NCI, D group value करती है एनसीआई किस पे, जैसे हमेशा वो लोग करते रहे हैं, तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड इसकी वैल्यू है। बस इस क्वेश्चन में कुछ खास नहीं है, बस ये आपको समझ में नहीं आ रही कौन सी सब्सिडरी और कौन सी इन्वेस्ट एसोसिएट है। तो six lakh seventy two thousand shares, तो पहले यही क्लियर कर लेते हैं। Six seventy two figures are in thousands है, तो सिक्स सेवेंटी टू एल में है, तो एल की टोटल शेयर कैपिटल कितनी है, एट फोर्टी, तो डिवाइडेड बाई एट फोर्टी करेंगे तो इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा एट्टी परसेंट। तो एल होगी आपकी सब्सिडरी, और ये वन सिक्सटी एट को डिवाइड करेंगे अपने वन सिक्सटी एट को टोटल शेयर ऑफ पी से, तो ये आ जाएगा इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा थर्टी परसेंट। तो ये हो गई आपकी एसोसिएट, ये हो गई आपके सब्सिडरी। ये वर्किंग नोट आप बना के कर सकते हैं। अब करते हैं हम लोग क्वेश्चन डायरेक्ट कैलसी पे कर ले, क्या कर ले, थोड़ा सा हिम्मत जुटाओ। लास्ट वाला क्वेश्चन बड़ा है तो इसको कैलसी पे करते हैं। पहले हम लोग क्या निकालते हैं, इन्वेस्ट आइडेंटिफाइबल नेट एसेट की वैल्यू निकालते हैं। सॉरी, शटर दिन भर बंद क्यों होता है? हम लोग पहले निकालते हैं आइडेंटिफाइबल नेट एसेट की वैल्यू, ये कैलकुलेट कर लेते हैं। डेट ऑफ एक्विजिशन, चेंजेस और आपका हो गया डीओसी। अब यहाँ पे लॉसेस है ना, इसलिए थोड़ा सा मैं सोचा कि कर लेते हैं। शेयर कैपिटल सब्सिडरी की है 840 और रिटेन्ड अर्निंग लॉस में है, और क्लोजिंग में रिटेन्ड अर्निंग कितनी है, क्लोजिंग में रिटेन्ड अर्निंग है 602 की। तो चेंजेस कितने हो गए होंगे, six zero two minus fifty six, sorry six hundred and two plus fifty eight, तो ये हो जाएगा six hundred plus six hundred two है ना, प्लस फिफ्टी सिक्स तो सिक्स फिफ्टी एट हो जाएगा। तो ये चेंज होगी, यहाँ तक पहुँचा। बेसिकली आप समझ रहे हो, ये कैलकुलेशन था जिसकी वजह से मुझे ये करना पड़ा, नहीं तो हम लोग कैलसी पे कर लेते। और ये six fifty eight, six fifty eight को हम लोग क्या करेंगे, पेरेंट और एनसीआई में डिस्ट्रीब्यूट, तो ये आ जाएगा five twenty six point four और ये आ जाएगा one thirty one point six. अब इसको कर देते हैं थोड़ा सा साइड, जो कि नहीं हो रहा है, बट हर चीज़ का उपाय है अपने पास। ओ हो हो हो, क्लियर है। हम्म, हम्म, तो अब कैलकुलेट करते हैं। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट कितना आएगा, इसको ऐड कर देते हैं वन वन टू ज़ीरो। अगर कोई फैमिलियर नहीं, हम लोग कैलसी पे क्वेश्चन कर लेते हैं, जब ज़्यादा रिपीटेटिव सम आता है तो। सी बी एस बना रहे हैं हम लोग, और यहाँ पे आ गया नॉन करेंट एसेट में property plant and equipment one one two zero, one one two zero लिख भी देते हैं, two zero plus nine eighty, one one two zero plus nine eighty that is twenty one hundred. और यहाँ पे आ जाएगा गुडविल। गुडविल कितना आएगा, गुडविल हमारा इन्वेस्टमेंट कितना है सिक्स फोर्टी फोर, उसमें ऐड करेंगे नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट, क्वेश्चन में दिया हुआ है सिक्स फोर्टी फोर, क्वेश्चन में एन सी आई दिया है वन सिक्सटी का, और माइनस करें देखिए आइडेंटिफाइबल नेट एसेट जो कि है सेवन एटी फोर, तो एन सी आई गुडविल की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी। क्या गुडविल इम्पेयर्ड हुआ है? Answer is no, goodwill impaired नहीं हुआ है। फिर आती है इन्वेस्टमेंट, in associate. Subsidiary की तो इन्वेस्टमेंट हम लोग लेते नहीं है, तो इन्वेस्टमेंट की अगर वैल्यू निकालनी पड़ी तो क्या आएगी, value of investment in associate. तो अगर इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट निकालना है तो पहले देखेंगे बुक वैल्यू क्या है। बुक वैल्यू है 224। इसमें पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस हम लोग कैलकुलेट करते हैं उसकी मदद से, तो उसमें क्या लगता है पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस, ये 140 इन्होंने पहले से कमा के रखा था, क्लोजिंग में कितना है, क्लोजिंग में रिटेन अर्निंग है 448। सो 448 माइनस 140 दैट इज़, यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखा देते हैं आपको। पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस में आपका 448 माइनस हो जाएगा आपका 140 ओपनिंग का into 30%, so that is 92.4। और इसमें इम्पेयरमेंट हुआ है, इम्पेयरमेंट हुआ है 2.8 का, तो वो आ जाएगा ये 224 प्लस 92.4 माइनस 2.8, so this comes to 313.60। कैल्सी पे करने के बाद एक अलग कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको, ठीक है। करंट एसेट, करंट एसेट में इन्वेंट्री है, इन्वेंट्री आपका 380 प्लस 640 हो जाएगा सिंपल। तो यहाँ पे अगर लिखें इन्वेंट्री, इन्वेंट्री आपका 380 plus 640 that comes to 1020। Receivable में कोई चेंजेस है क्या? आंसर इज नो। तो 190 प्लस 190 प्लस 310, 310 that will be 500, receivable 500। Bank में कोई चेंजेस है क्या? 35 प्लस 35 प्लस 58 that will be 93। तो ये आ गया आपके एसेट टोटल। तो 2100 प्लस 313.6 प्लस 20 प्लस 1020 प्लस 500 प्लस 93, सो दिस इज 4046.6। इतना अगर हमारा इक्विटी एंड लायबिलिटीज़ का भी आ गया तो फिर बल्ले बल्ले, फिर नहीं आया तो फिर हमें पूरा क्वेश्चन करना पड़ेगा जैसे मेथड फॉलो करके, बट वैसा हम लोग होने नहीं देंगे। शेयर कैपिटल तो पेरेंट का आता है, तो पेरेंट का आ गया ये 1120। रिटेन्ड अर्निंग हम लोग लिखेंगे, इसी में थोड़ा सा कैलकुलेशन है, उसको थोड़ा सा साइड में रखते हैं। फिर आ जाती है अपनी ट्रेड पेबल और टैक्सेशन, तो उसमें कोई चेंजेस है नहीं तो टैक्स लिख देते हैं। ट्रेड पेबल 150 प्लस 480, 150 प्लस 480 दैट इज़ 630।
और टैक्स आपका हो गया ninety one plus sixty six. आप पूरा मेथड फॉलो करके करेंगे ये प्रैक्टिस सम्स के लिए। और ये इसका सोर्स क्या है, diploma F R S U K का है, ठीक है। और बट रेलेवेंट क्वेश्चन है, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मतलब हम लोग फटाफट कर दे रहे हैं बट प्रैक्टिस नहीं किए होते हम लोग तो ये नहीं हो पाता। अब बात आती है रिटेन्ड अर्निंग की। रिटेन्ड अर्निंग आपके पास या फिर हमारे पास कितनी थी, one two three two, one two three two. अब इस रिटेन्ड अर्निंग में और क्या-क्या चेंजेस होंगे, तो पहला चीज़ तो अगर आपको याद हो एक बार इसको कैलकुलेट कर देते हैं रिटेन्ड अर्निंग को, कंसोलिडेटेड कि नहीं करें, नहीं करते हैं, एक बार देखते हैं। फाइव टू सिक्स, ये जो चेंजेस है five to six point four ये ऐड हो गया और बहुत इजी है। और यहाँ पे जो हम पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस एसोसिएट में हुआ तो वो ऐड कर देंगे 92.4 और एक चीज़ माइनस हो जाएगी जो इन्वेस्टमेंट में थी, इन्वेस्टमेंट इम्पेयरमेंट की minus two point eight, so this will come one eight four eight. Clear है, क्लियर है। अब इस चीज़ में आपको एक चीज़ मिसिंग दिखेगी, वो होगी एनसीआई की। सो नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट हमारे कितने दिए हुए थे क्वेश्चन में, हाँ ये रहा 160 का। अब इसमें चेंजेस हुए होंगे, बिल्कुल हुए हैं, एक जगह चेंजेस है वो रहा ये। सो 160 प्लस 131.6 दैट इज़ 291। इसको हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं N C I 291.6। क्या मैच होगा? लेट्स फाइंड आउट कि मैच होगा या नहीं। गला थोड़ा सा बैठ गया मेरा, वो हो जाता है कभी कभी ज़्यादा बोलने की वजह से। वन, और हमने सुबह केला और पानी को मिक्स करके स्मूदी बनाया था, उसकी वजह से मेरे को लग रहा हो रहा है केला खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। बट वन वन टू ज़ीरो हो गया ये, plus one eight four eight plus two ninety one point six, क्या मैच करेगा या नहीं करेगा? ट्रेड पेएबल सिक्स थर्टी, तो हमारा फिगर अभी तक जो है वो three eight eight nine point six है, उसमें वन फिफ्टी सेवन ऐड कर देते हैं और ये हो गया मैच।
फिर भी हम कैलकुलेशन कर देते हैं। एक कैलकुलेशन जो आपको समझनी होगी, रिटेन्ड अर्निंग की जो थी वो आपके डी में जो थी, मतलब जो पेरेंट कंपनी थी उसका वन टू थ्री टू था, उसमें हमने ये एक इनकॉर्पोरेट कर लिया, मतलब इसके चेंजेस को ले लिया, और ये नाइन्टी टू पॉइंट मतलब ये हो गई आपके पी के चेंजेस और ये हो गया एल के चेंजेस जो हमने ऐड कर लिए नाइन्टी टू पॉइंट फोर, तो इसका वैल्यू आ गया था वन एट फोर एट। और N C I, N C I तो दी हुई थी, एन सी आई दी हुई थी कितनी वन सिक्सटी की, और इसको हमने ऐड कर दिया one thirty one point six, so that is two ninety one point six. और कोई फिगर में दिक्कत, ये तो नॉर्मल एडिशन है, ये भी एडिशन है, ये भी एडिशन है, ये भी एडिशन है, और इसको हमने कैलकुलेट करके दिखा दिया। गुडविल, हाँ गुडविल को कैलकुलेट कर देते हैं, गुडविल कितनी होगी वो निकाल देते हैं अभी हम लोग। गुडविल में क्या क्या लगता है, इन्वेस्टमेंट और एनसीआई माइनस होता है आइडेंटिफाइबल नेट एसेट, तो जो है seven eighty four, non controlling interest है वन सिक्सटी, हमारा इन्वेस्टमेंट कितना है, इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू देख लेते हैं अपने, six forty four I guess, तो माइनस सेवन एटी फोर, तो सिक्स फोर्टी फोर प्लस इतना और ये हो गया ट्वेंटी। तो आई गेस सारे वैल्यूज़ भी हमने कैलकुलेट कर दिए और कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट भी बन गई फटाफट कैलसी क्वेश्चन की तरह। अब थोड़ा सा एक बड़ा क्वेश्चन आएगा जिसका नाम है फिफ्टी नाइन, और ये बड़ा क्वेश्चन क्या होगा, लास्ट क्वेश्चन भी होगा। फिफ्टी नाइन के बाद आता है सिक्सटी। चलिए स्वागत करते हैं इस क्वेश्चन का। ये हमारा है last question, question number sixty, last question basically this is last question for associate का treatment, and we are going to do this. और ये क्वेश्चन बड़ा होगा, छोटा होगा, इम्पोर्टेंट है या नहीं है, विल फाइंड आउट। पहले हम लोग सवाल से क्या पूछते हैं, कोई भी सवाल रहता है हमारे सामने तो सवाल की आंखों में आंखें डाल के हम मुझसे यही पूछते हैं कि तुम्हारा आखिरकार सवाल क्या है। तुम एक सवाल हो लेकिन तुम्हारी भी एक सवाल है, मतलब तुम्हारा भी एक सवाल है। तो वो सवाल बोलता है हमें प्रिपेयर करना है consolidated statement of profit और loss, oh and other comprehensive income for the year ended this this this.
कहानी में है ट्विस्ट, ट्विस्ट, ट्विस्ट। तो क्या है ट्विस्ट? आपको सीपीएल बनाना पड़ेगा एसोसिएट जब रहे आपके पास तो भी, तो आप क्या करेंगे? This is what the uniqueness of the question, और इसीलिए हमने इसको लास्ट में रखा था कि आपको करने के बाद लगे कि हाँ अब तो हो ही गया। Consolidated balance sheet as at 30 June 2009। क्या इतनी, आई मीन, इतना डाइवर्स क्वेश्चन हमारे स्टडी मैट में मिलेगा? Answer is of course no. ये हमारे डिप्लोमा आईएफआरएस यूके का क्वेश्चन है। ओके, लेट्स डू दिस। हमारे पास एक बैलेंस शीट है, कितनी प्यारी बैलेंस शीट है, लेकिन उसके पहले कुछ इन्फॉर्मेशन भी दिए हुए हैं। बैलेंस शीट बहुत प्यारी दी हुई है, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन है तो पहले वो देखते हैं। Following are the summarised accounts of H S N A. O हो हो हो, क्या नाम है? S for holding, S for subsidiary, A for associate. ऐसा क्वेश्चन रहता है तो करने का मन भी करता है। अब डी पी एल नाम रख दो, डी पी एस नाम रख दो, क्या फ़र्क है? एसोसिएट को एस बोल दो, फिर क्या मज़ा नहीं आता। तो एच एस ए देख के क्वेश्चन तो मज़ेदार होगा ही होगा, करने में मज़ा आएगा ही। लजीज क्वेश्चन है बेसिकली, मतलब वो बोल रहा है कि हमको आके करो होल्डिंग सब्सिडरी एसोसिएट, इतना प्लेन क्वेश्चन दिया हुआ है। करते हैं question. Property plant and equipment, okay, information दी हुई है, बैलेंस शीट हम लोग देख रहे हैं, उसमें से एसेट देख रहे हैं। एस में 100% इन्वेस्टमेंट है। क्या एक चीज़ इस बार मिस करेंगे हम लोग? एनसीआई भाई साहब, I am really really sorry, आप नहीं पार्ट बन पाएँगे हमारे इस एडवेंचर का, सो सॉरी। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एस की होल्डिंग 100% है, जब 100% होल्डिंग होगी तो फिर एनसीआई कहाँ से आएगा? सो, सो या सो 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 ए में 30% है तो ये एसोसिएट है। क्लियर है, हमारा डाउट क्लियर हो गया एच एस ए को लेके। करंट एसेट कुछ दिए हुए हैं एंड उसके बाद टोटल, फिर आती है share capital, retained earning, liabilities, इनका टोटल। फिर हमारे पास है स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और loss and other and other comprehensive income. आज गला सुबह से ही ख़राब है। And comprehensive income for the year ended 30 June.
ये क्या है ज़ीरो टू थाउजेंड नाइन और इनकी रेवेन्यू दी गई है, ऑपरेटिंग कॉस्ट है, प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशन आ गया, बेसिकली डिडक्ट कर दो, फिर टैक्सेस लगा दिए, फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स से प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया, फिर कुछ और इनकम्स हैं ऑपरेशंस के अलावा वो हो गई, और फिर total operating, total comprehensive income, basically यहाँ पे कोई इनकम है ही नहीं, जो ये है वो ये है, तो झूठ मूठ का कॉम्प्रिहेंसिव कॉम्प्रिहेंसिव लगा के रखा है, बट ये फॉर्मेटिंग दी हुई है basically. The share in S and A were acquired on first July, वो भी क्या दिन रहा होगा, फर्स्ट जुलाई दो दो कंपनियों को एक्वायर कर रहे हैं, एक होल्डिंग और एक सब्सिडरी, एक राइट हैंड और एक left hand. Left hand of course A होगा बिकॉज लेफ्ट हैंड कमज़ोर रहता है। अपने जो सोशली जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जैसे कोई पॉलिटिशियन का होता है ना, राइट हैंड है लेफ्ट हैंड है, वैसे। So when the retained earning of S were okay 15,000 and the retained earning of A were rupees, ये फिगर कहाँ गया, आई थिंक ये 10,000 होगा। हम्म। सॉरी 10,000, इनकी 15 थी और इनकी 10। ओके, इससे हमें क्या, अ, अगर एसोसिएट है तो हम उससे क्या निकाल लेंगे, post acquisition profit, pop, post acquisition profit, pop, इसका निकनेम नहीं रखते, खराब है। और इसका कौन सा अच्छा है, statement of identifiable net asset, तो ये दोनों निकाल लेंगे। होल्डिंग आई मीन सब्सिडरी है तो हम वहाँ से statement of identifiable net asset से भी पोस्ट एक्विजिशन प्रॉफिट ही निकालते हैं बेसिकली, लेकिन हमें वहाँ पे आइडेंटिफाइबल नेट एसेट भी मिल जाता है on the date of acquisition, जिसकी मदद से हम गुडविल भी निकाल लेते हैं। Are you getting me? Okay. At the date of acquisition the fair value of S non current assets which at the time had remaining useful life 10 years exceeded the book value by 10,000. दस हज़ार ज़्यादा था जो at the date of acquisition the fair value of S non current asset which at that time had remaining useful life exceeded the book value, जो 10,000 से ज़्यादा बुक वैल्यू होनी चाहिए थी। तो इसका मतलब हमें revaluation, basically this is revaluation of S, मतलब सब्सिडरी, मतलब कि आएगा हमारे statement of identifiable net asset में, और इसकी मदद से हम लोग निकाल लेंगे डेप्रिसिएशन जो एडिशनल इस पर चार्ज होगा, तो ये हमने पॉइंट किया है, पिछले क्वेश्चन में भी था शायद। During the year S sold goods to H, subsidiary sold goods to H, मतलब एच के बुक्स ऑफ अकाउंट्स मतलब स्टॉक में अभी पड़ा होगा at a margin of 50% at the year end H had 80% of the goods, जिसमें से 8000 अभी भी उसके पास बचे हुए हैं, उस पर इन्होंने 50% का मार्जिन कमाया। तो इससे क्या होगा, अनरियलाइज प्रॉफिट ऑन स्टॉक, एक एडजस्टमेंट जाएगी इसकी statement of identifiable net asset में और एक स्टॉक सीधा बैलेंस शीट में। ठीक है, ये अभी थोड़ा सा हमने इसको आई I mean mean, इसका लेंथ बढ़ाया था ना वर्ड्स का, तो इसलिए यहाँ का यहाँ आ गया था। ओके, समझ में नहीं आया क्या? At 30 June 2009, the goodwill in respect of S had been impaired, okay, by 30%. जो सब्सिडी की गुडविल निकलेगी वो 30% हमें इम्पेयर्ड करनी है of its original amount, of which the amount the current year loss was rupees was rupees 1200. At 30 June 2009, the investment in A have been impaired by rupees 450. Yeah, I was just confirming ये क्या है, rupees और dollar, rupees 450, of which the current year loss was rupees 150. क्या यार सारा फिगर इधर उधर करके रखा हुआ है। ये 1200 है, ये 450, ये 150। ठीक है, ये पॉइंट जब आएगा तो इसको हम लोग अच्छे से डिस्कशन करेंगे। गुडविल वाला पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। ये करंट ईयर का डेटा किस लिए दिया हो सकता है, आप बताओ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। करंट ईयर का डेटा सीपीएल के लिए दिया हुआ, वेरी गुड, अगर किसी ने गेस किया है तो, अदरवाइज मैंने ऐसे ही बोल दिया। 30%, uh, ओवरऑल हुआ होगा, I mean over the period of time, जो कि आप कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट के लिए यूज़ करोगे, और जो करंट ईयर का लॉस है उसको हम लोग सीपीएल में यूज़ करेंगे। वैसे इन्वेस्टमेंट जो इम्पेयर्ड हुआ होगा 450 हुआ होगा, लेकिन इस साल जो हुआ वो सीपीएल के लिए हुआ होगा। तो इसमें डबल एंट्री दी हुई है सीबीएस और सीपीएल की, मतलब इंफॉर्मेशन उनसे रिलेटेड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में कुछ खास है नहीं, बस ये थोड़ा सा नया है और बाकी तो सब पुराने ही पुराने हैं, और एक नया है कि वो सीपीएल बनाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग क्या बनाते हैं, सॉल्यूशन पहले हम लोग बनाते हैं statement of identifiable net assets. उसमें आएगा date of acquisition and changes and date of consolidation. Clear है? तो हमारा पहले क्या आएगा, शेयर कैपिटल आएगी, फिर रिटेन्ड अर्निंग आएगा, और इनकी ओपनिंग बैलेंस अगर आपको याद हो, ये तो दिया हुआ था fifteen thousand, share capital fifteen thousand कहाँ दिया हुआ था, यहाँ दिया हुआ है। शेयर कैपिटल कितनी है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो वो ले लेंगे। और रिटेन्ड अर्निंग की हमें क्लोजिंग चाहिए, तो रिटेन्ड अर्निंग की क्लोजिंग है फिफ्टी वन थाउजेंड। दिल बेचारा, तो ये रहा सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ये रहा seventy five thousand. Anyone can do the calculation right here, किसी को करने की ज़रूरत नहीं, I can do that. Seventy five plus fifty, this is I mean not one lakh. कैल्सी इसीलिए हमेशा यूज़ करना चाहिए, फाइव एट्टी नाइन्टी कुछ लोग को लग रहा होगा वैसे। Fifty one thousand minus fifteen thousand, इसमें कोई रिस्क नहीं लिया जाएगा, पूरा पूरा कैल्सी यूज़ किया जाएगा। Thirty six thousand, okay. And कुछ चेंजेस हमें हमेशा की तरह रहते ही रहते हैं, तो इस बार भी कुछ चेंजेस हैं, जैसे कि रीवैल्यूएशन हमें करनी थी, रीवैल्यूएशन दस हज़ार की, और इसकी वजह से हमें डेप्रिसिएशन एडजस्टमेंट भी करनी पड़ेगी। हमने दस हज़ार एक्स्ट्रा उसकी फेयर वैल्यू होती और उसकी यूज़फुल लाइफ थी टेन, एंड अभी तक कितना हो गया ये डेटा कहाँ दिया हुआ एक बार देख लेते हैं। At the date of acquisition the fair value of S non current asset which at the that time had remaining useful life ten years exceeded the book value by ten thousand, मतलब अब उसकी वैल्यू दस हज़ार ज़्यादा होनी चाहिए जो हमने रिकॉर्ड नहीं किए। अब क्या करेंगे रिकॉर्ड, अब जब रिकॉर्ड करते हैं तो उसकी वजह से हमें डेप्रिसिएशन भी चार्ज करना पड़ता है। अब इसकी यूज़फुल लाइफ थी टेन ईयर्स, हम लोग जो डेटा बना रहे हैं वो डेटा दिया हुआ है थर्टी जून टू थाउजेंड नाइन का, ठीक है। और इन्होंने एक्वायर कब किया है, ओ फर्स्ट जुलाई 2006। तो थ्री इयर्स की depreciation, I hope you are getting my point. Ten thousand दस साल यूजफुल लाइफ, तो थ्री इयर्स तक के लिए उसकी डेप्रिसिएशन, ये तो इजी है, कर ही लेते हैं। थ्री थाउजेंड, नो कैल्सी प्लीज़। इसका नाम धन्नो नहीं रखते कैल्सी का, कुछ और रख देंगे। एक और एडजस्टमेंट थी, वो थी अनरियलाइज प्रॉफिट की। एक एक करके करते हैं। Revaluation done, answer is done. इसकी कुछ एडजस्टमेंट जाएंगी बैलेंस शीट में, जो कि एसेट में ऐड होगा और एडिशनल डेप्रिसिएशन माइनस होगा। I hope you are getting my point. Yes of course. अब ये अनरियलाइज प्रॉफिट है, दस लाख दस हज़ार का गुड इन्होंने भेजा था, लेकिन उसमें पचास परसेंट की मार्जिन थी और एट्टी परसेंट अभी भी हमारे बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एट्टी परसेंट सोल्ड हो गया है क्या? Had sold, okay okay okay, two thousand बचा है। तो आई I mean mean, ये मार्जिन दिया हुआ है ना, सीधा फिफ्टी परसेंट, सो वन थाउजेंड। बस यही दो एडजस्टमेंट थी, और कोई एडजस्टमेंट था ये गुडविल से और एक इन्वेस्टमेंट इम्पेयरमेंट से, तो बाद में करेंगे। और हमारा अभी आई थिंक मोदी जी जैसा छप्पन इंच का सीना हो चुका है। Statement of identifiable net asset की वैल्यू ओ नाइन्टी प्लस टेन वन लाख। हम पहले वन लाख लिखने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बाद में बोला कि आपकी मनोकामना ज़रूर पूर्ण होगी, और हो भी गई। ये कितना होगा आपका thirty six. Depreciation adjustment should be in minus. I hope you are getting my point. Unrealized profit वो भी माइनस होगा, तो थर्टी सिक्स। नो कैल्सी, कैल्सी क्वेश्चन करते हैं ना, मतलब हम लोग करते हैं ना जब फटाफट कैल्सी पे लेके क्वेश्चन करते हैं, ऐसे पचास साठ क्वेश्चन करने में हमने पाँच दस तो किए होंगे कैल्सी पे। तो कुछ ऐसा क्वेश्चन करेंगे ना विदाउट कैल्सी, पूरा मैथ करना पड़ेगा। तो बोलेंगे सर इंस्टीट्यूट तो देता है हमें। फिर बनाते हैं वर्किंग नोट नंबर टू। पहले इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ना। डिस्ट्रीब्यूट क्या करें, ये पूरा का पूरा तो होल्डिंग कंपनी का ही है ना, हंड्रेड परसेंट होल्ड करता है। कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा। कैलकुलेशन कोई बताएगा अब क्या होगा कैलकुलेशन? Calculation of goodwill, oh oh yes, Investment at cost, fair value of investment at cost one lakh fifteen thousand जो कि दिया हुआ है क्वेश्चन में। नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट कुछ है ही नहीं। आइडेंटिफाइबल नेट एसेट कुछ तो है, बहुत कुछ है। तो हमारी गुडविल आ गई, goodwill on acquisition acquisition date fifteen thousand और उसको हम क्या कर देंगे, इम्पेयर। इम्पेयरमेंट कितनी होगी? ऑफकोर्स जो क्वेश्चन बोला है, क्वेश्चन क्या बोला है, बोल भाई सवाल क्या बोलता है तुम, has been impaired by thirty percent, impaired at the rate of thirty percent, that will be, कैल्सी का यूज़ करना पड़ेगा क्या, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, ओ हो कूल, नो कैल्सी, माइनस करते हैं, फिफ्टीन थाउजेंड में से फाइव थाउजेंड चला गया, बचा कितना, टेन थाउजेंड, और पाँच सौ ले लेते हैं, दस हज़ार पाँच सौ। सो हमने बिना कैल्सी के किया है। गुडविल ऑन कंसोलिडेशन डेट, कोई स्पेलिंग खोज रहा है क्या कंसोलिडेशन का, समझ लो, भावनाओं को समझो। एनसीआई तो इसमें है नहीं तो कैलकुलेट करेंगे नहीं, फिर वर्किंग नोट नंबर थ्री बना देते हैं, calculation of post acquisition profit. इसको पाप नाम देने वाला था कोई, लेकिन हमने उसको रोक लिया, पाप पॉप पॉप ए लिमिटेड जो कि है हमारी associate. Date of acquisition and changes, date of consolidation, and here it comes retained earning. Question में दिया हुआ था दस हज़ार, जिसको हमने काट के सही किया था। क्लोजिंग देखने जाना ही होगा तो दिखा भी देंगे आपको, जाना पड़ रहा है क्लोजिंग क्वेश्चन में तो दिया है, फिर जाना कहाँ है। आई मीन रिटेन्ड अर्निंग देखने जा रहे हैं हम लोग। आई मीन यहाँ पे रिटेन्ड अर्निंग ये रहा, मैं thirty four thousand, printing mistake show क्या किया जाए, थर्टी फोर थाउजेंड तो थर्टी फोर थाउज़ेंड है रिटेन अर्निंग जो हमने यहाँ पे। आप बताओ चेंज क्या हुआ होगा, दस हज़ार से चौंतीस हज़ार गया, क्या चेंज हुआ होगा, क्या बदलाव हुआ होगा, बताइए, कोई बताएगा? बिना कैलसी का किया हुआ है। Thirty four minus ten twenty four और थ्री ज़ीरो बैठा देना है। होल्डिंग कंपनी का शेयर कितना है, at the rate thirty percent, company का नाम भी एच है। सो ट्वेंटी फोर इंटू थ्री करेंगे तो टू फोर जा, आई मीन इंटू थ्री करो, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री टू जा six seven, okay seventy two percent है ना, तो थाउजेंड तो होगा नहीं, seventy two hundred, seven thousand two hundred. क्या कैलकुलेशन कर रहे हैं हम लोग, ये निकल गया। तो हमें इन्वेस्टमेंट से सात हज़ार दो सौ की इनकम हो गई, तो इसकी एंट्री क्या होती है, investment account debit to C P L, अगर याद हो share of profit in associate. तो ये हमारे इन्वेस्टमेंट की वैल्यूज़ को बढ़ाते हैं, वैल्यूज़ नहीं वैल्यू को बढ़ाते हैं। चलिए देखते हैं क्या आता है हमारा working note number four I guess, calculation of investment value. ये रही इन्वेस्टमेंट की cost, cost of investment fifteen thousand question में दिया हुआ है। एंड पोस्ट एक्विजिशन चेंजेस हुए, पोस्ट एक्विजिशन एक्विजिशन प्रॉफिट है सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, जो इसकी वैल्यू बढ़ा रहा है, इसकी एंट्री क्या होगी, एनीवन? इन्वेस्टमेंट टू सीपीएल हो जाएगा seven thousand two hundred, seven thousand two hundred. अब सीपीएल में एक एंट्री जाएगी कि नहीं जाएगी, उसी लिए बता रहा हूँ क्योंकि हमें सीपीएल बनाना है ना। एक एडजस्टमेंट जो बाकी रह गई थी वो है इम्पेयरमेंट की। इम्पेयरमेंट हमें करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा भाई और बहनों? करना पड़ेगा। नो कैल्सी, ये टफ हो गया। Fifteen plus seven twenty two, yes, twenty two thousand two hundred में से हमें माइनस करना है, okay two fifty, twenty two thousand two hundred में से टू हंड्रेड हटा देते हैं तो टू फिफ्टी माइनस करना पड़ेगा, तो twenty one seven fifty, yes twenty one seven fifty होगा ना। मैथ ख़राब नहीं अपना, अब जो मेन चीज़ कैलकुलेट होती है हमेशा की तरह वर्किंग नोट नंबर फाइव हो जाएगी, कंसोलिडेटेड रिटेन्ड अर्निंग और you can say other equity और reserve and surplus as you can name. H limited की कितनी थी रिटेन्ड अर्निंग, चलिए देख लेते हैं कितनी थी, नहीं है। आप एक चीज़ देख रहे हो, अभी हम लोगों के सीपीएल से कोई मतलब ही नहीं, जैसे हमने पहले ही सम किया हुआ ना वैसे ही अपने मस्ती में करते जा रहे हैं। सब्सिडी तक का बैलेंस शीट तो हमने बनाया है, वहाँ तक क्या टेंशन है, वहाँ तक बनाते हैं पहले। तो एटी नाइन थाउजेंड है और इसमें दो चीज़ें आएंगी, आपका post acquisition changes, post acquisition profit ये वाला एंड, एंड what ये वाला, बिल्कुल। चलिए, तो एच लिमिटेड की क्या है रिटेन्ड अर्निंग एटी नाइन थाउजेंड, यहाँ पे भी लिख देते हैं। Post acquisition profit, post acquisition profit आपका सब्सिडरी का है थर्टी टू थाउजेंड, तो यहाँ पे ऐड हो गया thirty two thousand. Post acquisition profit A का, एसोसिएट का, वो कितना है सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, वो ऐड हो गया। क्या गुडविल इम्पेयर हुई है क्या? गुडविल इम्पेयरमेंट हुई है, बिल्कुल हुई है। कितनी हुई है? फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। पूरा हंड्रेड परसेंट इसी का, तो हंड्रेड परसेंट इसी में आएगा, एनसीआई में नहीं जाएगा। क्या हमारे पास इन्वेस्टमेंट इम्पेयर हुई है या कि नहीं हुई है? आंसर इज यस, हुई है, तो ये भी माइनस हो जाएगा। अभी तक कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। Eighty nine thousand plus thirty two कहाँ से आया? सब्सिडी का था, सात हज़ार दो सौ एसोसिएट का था, चार हज़ार पाँच सौ गुडविल से गया हमारे रिटेन्ड अर्निंग में से, और एक लॉस हमें और हुआ वो है इन्वेस्टमेंट का, उसको भी हमने रिटेन्ड अर्निंग से एडजस्ट किया, तो इसलिए one twenty three seven fifty. ठीक है, एंट्री क्या होगी? C P L account debit to investment in associate, तो इसलिए पी एन एल अकाउंट आ रहा है, रिटेन्ड अर्निंग की बात आ रही है तो इसलिए यहाँ पे आता है। क्लियर है? Basically retained earning to investment in associate.
चलिए ये वैल्यू आ गई one twenty three seven fifty. कितनी आई वैल्यू? इसको अगर कोई बोल रहा है कैलसी से करने के लिए तो I am really sorry. Seventy two hundred minus four thousand five hundred minus four fifty, ऐसे फोर फिफ्टी हमने माइनस ही नहीं किया था, टू फिफ्टी बाद में करेंगे, नो कैलसी वाला चैलेंज। अब हमें क्या बनाना है, बस अपना बैलेंस शीट ऊपर बना दे क्या, हम्म, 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 थोड़ा सा जूम आउट करना पड़ेगा अभी, ज़्यादा ही हो गया। हम्म, तब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do hit the subscribe button right now, और you may like this one whichever. चलिए करते हैं क्वेश्चन। अब तो इजी हो गया, बस फटाफट ऐड करना है और आ जाएगा आंसर। हमारे पास है एटी सेवन थाउजेंड प्लस, यहाँ पे लिख देते हैं कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट, पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, क्या ले वाइट, नो वाइट, वाइट हो जाएगा, ये ले लेते हैं pink, dark pink may be. इसमें आएगा नॉन करंट एसेट और पीपीई। पीपीई की वैल्यू है eighty seven thousand plus eighty eight thousand. क्या इसमें कोई एडजस्टमेंट है? क्या इसमें कोई एडजस्टमेंट है? आंसर इज यस। टेन थाउजेंड की रिवैल्यूएशन हमने ऐड की थी तो टेन थाउजेंड ऐड हो गया। आप इसको नोट्स टू अकाउंट्स में दिखाएंगे एज यूजुअल। और थ्री ईयर की हमारी डेप्रिसिएशन एडिशनल जो हमने चार्ज की थी तो ये हो गया वन एटी टू थाउजेंड। फिर आता है इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएट, ये अभी हमने निकाला था, इसकी वैल्यू आई थी two one seven five zero. Goodwill भी हमने निकाला था टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आया था। अब बात करते हैं इधर, करंट एसेट है सेवेंटी फोर थाउजेंड और forty thousand, so seventy four thousand plus forty thousand one one four, इसमें कोई changes? Forty thousand, seventy four thousand, sorry, तो इसमें कोई चेंजेस बिल्कुल है, एक अनरियलाइज प्रॉफिट था, तो current assets is seventy four thousand plus forty thousand minus one thousand, जो मार्जिन था फिफ्टी परसेंट का उन्होंने कमाया था, टू थाउजेंड बचा था स्टॉक में, टेन थाउजेंड की सेल हुई थी। सो ये हो जाएगा minus one thousand, that is one one three. ये आ गया हमारा एसेट। तो one eighty two thousand plus twenty one seven fifty plus ten thousand five hundred plus one one three triple zero, that is three two seven two fifty. अब हमें ऐसा ही फिगर इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ के लिए भी लाना है। तो इसमें पहले क्या आता है, शेयर कैपिटल, फिर आती है रिटेन्ड अर्निंग, एनसीआई है ही नहीं यहाँ पे। तो शेयर कैपिटल हमारी कितनी है, दो लाख की, तो दो लाख आ गए यहाँ पे। शेयर कैपिटल आ गई। रिटेन्ड अर्निंग अभी अभी हमने कैलकुलेट किया था one twenty three two fifty आया था, ये फिगर हमने सेवन फिफ्टी लिख दिया था, फिर फोर फिफ्टी माइनस किया, जस्ट पहले दिखा देंगे। फिर लाइबिलिटीज़ में आपकी करंट लाइबिलिटीज़ में टू थाउजेंड टू थाउजेंड है, ये रही आपकी लाइबिलिटीज़। और मैं आपको रिटेन्ड अर्निंग की कैलकुलेशन दिखा देता हूँ। इफ़ ये रही one twenty three two fifty, और ये इन्वेस्टमेंट की वैल्यू इन एसोसिएट और एक गुडविल की वैल्यू, क्लियर है। तो हमारे पास लाइबिलिटीज़ जो है वो है फोर थाउजेंड की, and its total is two lakh plus one twenty three two fifty. इसका तो हम लोग कर सकते थे वैसे विदाउट कैलसी। Three twenty seven two fifty. So that's it about the consolidated balance sheet. अब जो कहानी में आएगा ट्विस्ट, और वो होगी कहानी consolidated profit and loss account की। तो चलिए बनाते हैं consolidated profit and loss account. उसको थोड़ा सा आराम से बनाएंगे हम लोग। उसमें दो एडजस्टमेंट है जो कि आपको गौर करने लायक है, दो मेजर और कुछ है नहीं उसमें खास। यही है कि जो गुडविल हमने इम्पेयर किया उसका ऑफ इट्स ओरिजिनल Current year loss is twelve hundred, उसमें से ट्वेल्व हंड्रेड करंट ईयर का लॉस है और इन्वेस्टमेंट का सिर्फ और सिर्फ वन फिफ्टी करंट ईयर का। तो ये दो फिगर याद रखिए, फटाफट सीपीएल बन जाएगा। कैरेबियन प्रीमियर लीग हम लोग, तो हमारा सीपीएल कहाँ बनाया जाए, ऊपर बना दिया जाए, ऊपर ही बना देते हैं थोड़ा सा ऐसे, एक सेकेंड भाई तुम इधर क्यों नहीं जा रहा है, एक सेकेंड, हम्म, हम्म, आ गए आ गए आ गए आ गए। तो अब हम बना देते हैं। Of course colour of the pencil will be changed, या थैंक यू। फिर हम लोग बनाएंगे consolidated profit and loss, profit और loss and other comprehensive income, and other comprehensive income आप लिख सकते हैं, लिखना ही पड़ेगा क्योंकि इसमें दिया हुआ है। आ, उसमें आएगा इनकम, इनकम में रिवेन्यू आएगा जो दिया हुआ है फाइव लाख टू लाख, तो ये तो प्लेन एंड सिंपल ऐड कर देंगे। क्या एसोसिएट का भी ऐड करेंगे या नहीं? आंसर इज नो। एसोसिएट के सीपीएल में कुछ नहीं होने वाला, ऐसा समझ लो। फिर माइनस कर देंगे टेन थाउजेंड। क्यों माइनस कर रहे हैं टेन थाउजेंड? टेन थाउजेंड का सेल हुआ था ना, तो कॉन्ट्रा, समझ रहे हो, समझ रहे हो कि नहीं? सीपीएल अभी तक आपने नहीं किया तो प्लीज़ डू दैट। जो भी कॉन्ट्रा रहता है वो हम लोग माइनस करते हैं। तो ये आ गई सिक्स नाइन्टी। फिर आता है ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है four lakh one forty, so it will be four lakh plus one forty, और यहाँ से माइनस हो जाएगा टेन थाउजेंड कॉन्ट्रा एंट्री, इनकम से भी और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड से भी। क्लियर है? क्योंकि एक दूसरे को ही सेल किया था इन्होंने ना। और थोड़ा भी डाउट हो रहा तो आपको सीपीएल के पाँच छः क्वेश्चन हमने किए, सात क्वेश्चन शायद, वो आप ज़रूर देखिएगा जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा सीपीएल पे।
और इसमें हम लोग ऐड करते हैं क्या, goodwill impairment, unrealised profit on the stock. Goodwill impaired हुआ है तो हमारा क्या हो गया, कॉस्ट तो ऐड हो गया। अनरियलाइज प्रॉफिट हमने कमा लिया है तो उसको हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, अनरियलाइज प्रॉफिट बुक करेंगे यहाँ पे वन थाउजेंड। क्लियर है? बस ये दो एडजस्टमेंट आपको अगर समझने में दिक्कत हो रही है, इसका मतलब आपने सी पी एल नहीं किया हुआ है। आई विल हाईली रिकमेंड कि आप देख लें। फिर भी हमने बता दिया इसके ऊपर थोड़ा सा हल्का सा टच दे दिया है। पूरा सी पी एल का लेक्चर हमारा ख़राब हो जाएगा <laughs> अगर एकदम डिटेल में बताने लगे इसको तो। बेसिकली हुआ क्या है, आ, एक कंपनी ने सेल किया है और एक ने एक्सपेंस दिखाया होगा बेसिकली, ठीक है, समझ रहे हो। अगर हमने सेल दिखाया तो सेल बढ़ा के दिखाया, दस हज़ार मैंने गुड्स सोल्ड किया ए को तो टेन थाउजेंड मेरा एक्स्ट्रा रिवेन्यू दिख रहा है, टेन थाउजेंड एक्स्ट्रा सेल दिख रहा है। और वैसे ही दस हज़ार का एक प्रोडक्ट हमने बेचा, ठीक है, तो उस दस हज़ार प्रोडक्ट को हमने अपना कॉस्ट दिखाया होगा तो उसको भी हटाना होगा और उसको भी हटाना होगा। जैसे ट्रेड रिसीवेबल ट्रेड पेबल को हटा देते हैं, सेम कॉन्सेप्ट। और ये हमारा दोनों कॉस्ट है, तो एक प्रॉफिट हमने अर्न कर लिया है तो उस प्रॉफिट को हटाने के लिए हम अगर एक्स्ट्रा एक्सपेंस, एक्सपेंस बुक कर दें तो प्रॉफिट एलिमिनेट हो गया और वन थाउजेंड आई मीन आपका अनरियलाइज प्रॉफिट पड़ा हुआ है। आई मीन वन थाउजेंड की बात करें, ट्वेल्व हंड्रेड तो गुडविल इम्पेयर्ड हुई, तो गुडविल इम्पेयरमेंट कहाँ से होती है, रिटेन्ड अर्निंग से होती है, मतलब पी एन एल से होती है, तो यहाँ से हमने कर लिया। Okay, so this comes to six lakh ninety thousand plus five thirty two two hundred. और एक चीज़ हमने तो ऐड किया ही नहीं, वो है वन थाउजेंड एडिशनल डेप्रिसिएशन का। तो ये फिगर आपका एडिशनल डेप्रिसिएशन वन थाउजेंड कैसा है पहले वो समझते हैं, फिर लिखते हैं five thirty three two hundred. हमने डेप्रिसिएशन एडिशनल चार्ज कितना किया था, ten thousand divided by ten into three. Three years का डेप्रिसिएशन चार्ज किया था, उसकी वैल्यू आई थी थ्री थाउजेंड। तो करंट, करंट ईयर का इसमें से कितना होगा, divided by three, one year का आ गया वन थाउजेंड। सो ये वन थाउजेंड हमारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में आ जाएगा। वी ऑलमोस्ट फॉरगॉट इसको लेना, यहाँ पे भी उसको हमने एडजस्ट कर लिया है। ये तो इसकी पूरी वैल्यू कैलकुलेट करके रखी है, तो इसमें से वन थाउजेंड करंट ईयर का डेप्रिसिएशन है। तो इसको थोड़ा सा कलर चेंज करके लिखते हैं क्योंकि ये छूट सकता है। चलिए, सो सिक्स लाख इनकम है और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हो गए, ये एक्सपेंसेस हैं, ये इनकम है, तो माइनस करने से क्या आएगा, six lakh ninety minus five thirty three two one five six eight hundred. एक बार और रिवाइज कर लेते हैं, एक बार मैं फिर रिपीट कर देता हूँ। ये रिवेन्यू है, ये कॉन्ट्रा है, मतलब सेल हुआ एक जगह सेल एक जगह परचेज, तो वो दोनों एडजस्ट हो गए। फिर ये हो गया हमारा गुडविल इम्पेयरमेंट करंट ईयर का क्वेश्चन में दिया है, ट्वेल्व हंड्रेड लेना है, हमको पता है कि फोर्टी फाइव हंड्रेड है, अगर थ्री इयर्स पे अगर इक्वल मारोगे तो फिफ्टीन हंड्रेड आएगा, लेकिन क्वेश्चन क्या है भगवान है उसके हिसाब से लेंगे। अनरियलाइज प्रॉफिट हमने कैलकुलेट किया था, वन थाउजेंड आया था, टू थाउजेंड का फिफ्टी परसेंट मार्जिन है, मार्जिन हमेशा सेल पे होता है, तो two two thousand into fifty कर लिए और ये वन थाउजेंड डेप्रिसिएशन का ये आ गया, ऑपरेटिंग इनकम हो गया और एक्सपेंस हो गया। अब क्या आएगा, वो अब आएगा share of profit of associate, जो कि है हमारा ए। इसका शेयर ऑफ प्रॉफिट कितना था, इसका शेयर ऑफ प्रॉफिट कितना था, तो शेयर ऑफ प्रॉफिट कितना था ये अभी तक तो हमने निकाला ही नहीं। क्यों नहीं निकाला? क्योंकि कहीं पूछा ही नहीं, क्वेश्चन में दिया हुआ है क्या? आंसर इज यस, ये रहा शेयर ऑफ प्रॉफिट। तो ये हमारी एसोसिएट ने जो कमाया है उसका सीपीएल में सिर्फ और सिर्फ सीपीएल में एसोसिएट का एक जगह यूज़ आया, वो है जब इसकी एडजस्टमेंट आए प्रॉफिट उसका बस लेना है हमें। सो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड इन्होंने कमाया, उसमें से हमारा थर्टी परसेंट है, लेकिन वन फिफ्टी का इम्पेयरमेंट भी हुआ है, ठीक है। So twenty six thousand C P L account debit to investment in associate account, तो ये वन फिफ्टी वाली जो एडजस्टमेंट थी करंट ईयर फोर फिफ्टी टोटल हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, ये लिखा हुआ है ना कि the investment in A had been impaired by 450 of which the current year loss is 150। तो इसकी एंट्री क्या होगी, CPL account debit to investment in associate. ये एंट्री हमने पहले भी करके आपको बोला था कि याद रखिएगा, यूज़ होगा इसका। सो 26 का 30% minus 150, so that gives us 7650 and our profit before tax will be Five I mean one fifty six eight hundred plus seven six five zero, one sixty four four fifty, ये हो गया पीबीटी। टैक्स टैक्सेशन की वैल्यू हमारे क्वेश्चन में दी गई है, परसेंटेज नहीं दिया गया कि इतना टैक्स लगेगा। ये ट्वेंटी थ्री, ये ट्वेंटी वन, तो ये आ गया फोर्टी फोर थाउजेंड। हमने एसोसिएट की कुछ, हमने एसोसिएट का कुछ नहीं लिया, twenty three thousand plus twenty one thousand, बस उसकी शेयर ऑफ प्रॉफिट लिए, वही लेना ही हमें, और कुछ तो करना ही नहीं उससे। यही आई मीन इस क्वेश्चन का you can say unique point था, one two zero four fifty. तो ये आ गया आपका टोटल, आई मीन ये आ गया टोटल प्रॉफिट या फिर प्रॉफिट फॉर द ईयर। और कोई हमारे पास अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम है क्या? नो। तो total comprehensive income one two zero four five zero, ये वैसा फॉर्मेट में दिया हुआ है तो इसलिए हमने वैसे फॉर्मेट में बनाया है। अब इसके बाद होता है एट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट। अगर आपको याद हो एट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉफिट में हम सब्सिडरी को बांटते थे, क्या एसोसिएट को भी बांटेंगे? Answer is no. I mean associate subsidiary को नहीं, एनसीआई का अलग रहता है, हमारा अलग रहता था। लेकिन यहाँ पे हमारी होल्डिंग हंड्रेड परसेंट है और सब्सिडी का जो थर्टी परसेंट है पूरा हमारा है, तो किसी और का तो है ही नहीं। सो ये जो पूरा का पूरा प्रॉफिट है वो पेरेंट कंपनी को जाएगा, जो कि है H limited one two zero four zero. अगर ये ट्वेंटी एट्टी परसेंट रहता तो हमें ट्वेंटी परसेंट एन सी आई में डालना पड़ता। ठीक है, क्लियर है? इसके लिए आपको सी पी एल की पूरी लेक्चर देखनी पड़ेगी, तो आप ज़रूर देखिएगा। फिर भी मेरा मन नहीं मान रहा, मैं बता देता हूँ कि <laughs> आपने, आप जब भी कोई प्रॉफिट अर्न करते हो ऑन कंसोलिडेशन, तो आप सब्सिडी की पूरी, आपकी अगर कोई सब्सिडी तो उसका पूरा इनकम अपना बना लेते हो, इसकी पूरी एसेट अपनी बना लेते हो, लेकिन आपका पूरा कंट्रोल रहता नहीं है, एट्टी परसेंट ही कंट्रोल रहता है। जो बाकी का ट्वेंटी परसेंट वो तो आपका प्रॉफिट नहीं है ना, वो आपका होल्डिंग नहीं है उस पर ना, तो इसलिए हम उसको बाइफर्केट करके दिखाते हैं। क्लियर है?
तो ये one two zero four five zero. तो अब इस क्वेश्चन का समरी क्या होगा? समरी से पहले if you haven't subscribed, music अच्छा है इसका। समरी क्वेश्चन में ये है कि हमसे दो चीज़ें पूछी गई हैं, सी बी एस भी पूछा गया और सी पी एल भी पूछा गया है। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या खूबसूरत नाम है, H S A, holding subsidiary associate. Associate के लिए हमारे पास सी पी एल एकदम नया था, उसका सिर्फ एक एडजस्टमेंट आया शेयर ऑफ प्रॉफिट का, और उससे रिलेटेड एडजस्टमेंट हमारे पास एक एडजस्टमेंट थी कि उसकी इम्पेयरमेंट जो हुई है उसको हमने एडजस्ट किया, बस। सी पी एल में इसका और कोई कहानी नहीं था और बाकी सब पुराना है। तो यूनिक यही था। और क्या यूनिक था? यूनिक था कि गुडविल इम्पेयर हुई इसमें 4500 की, ठीक है, और इसमें इन्वेस्टमेंट इम्पेयर हुआ फोर थाउजेंड फिफ्टी का, फोर फिफ्टी का। लेकिन क्वेश्चन में दिया है कि इधर करंट ईयर का 150 है, इधर 1200 है, हम तो 1200 लिए। एक एडजस्टमेंट जो हमारी और हुई वो डेप्रिसिएशन हमने 1000 इधर लिया, इधर 3000 लिया, क्योंकि हम यहाँ पे जो डेटा लेते हैं ये करंट ईयर का लेते हैं और ये पूरा कंसोलिडेटेड लेते हैं, जिससे कि हमें करंट ईयर की वैल्यू पता चले। वो कॉस्ट हमारी 10 लाख रही होगी, लेकिन आज तक उसमें 5 लाख का डेप्रिसिएशन लग गया तो बचा 5 लाख। ये डेटा हमारे बैलेंस शीट के काम का है, लेकिन ये 5 लाख में से 1 लाख इस बार कटा तो 1 लाख हम इधर लेके जाएंगे। तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट है। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? सो, आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। Please do share the video and please go and watch Dil Bechara, Sushant Singh Rajput, शायद हॉटस्टार पे अवेलेबल है, हम भी देखेंगे, आप भी देखिए, मस्त मूवी है। एंड प्लीज़, uh, और क्या, बस एक बात याद रखिएगा कि आप हैं तो हमारी हैसियत। खुदा हाफिज़, शुक्रिया एंड व्हाट, प्लीज़ सब्सक्राइब, कितनी बार बोलोगे, बाय।